हेलो बच्चों, नमस्कार, जय PW. सभी फ्यूचर डॉक्टर्स को मेरा सलाम। मैं सुनील कुमार यादव, आपका स्काई सर, एक बार दोबारा से आप लोगों के सामने हाजिर हूं इस Mind Map सीरीज में लेकर एक complete chapter that is neural control and coordination. दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, ये zoology के, ह्यूमन फिजियोलॉजी के चैप्टर जो थे उनमें बहुत इंपॉर्टेंट एंड बहुत कंसेप्चुअल चैप्टर्स में से एक चैप्टर है। ठीक है, तो दोस्तों सीट बेल्ट बांध लो और कंसंट्रेशन का लेवल कर लो अप टू द मार्क। मैंने कोशिश यही की है कि एनसीईआरटी की मैं सारी की सारी बात समेटने की कोशिश करूं, तो आप कंसंट्रेशन बनाए रखना, क्योंकि अपने पास मसाला तो बहुत ज्यादा है और समय बहुत कम है। तो चलिए दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं NEURAL CONTROL AND COORDINATION में सबसे पहली स्लाइड से। बच्चे, सबसे पहले हमने क्या काम किया, हमें ये बात करना था कि neural system that is nervous system जो है वो एग्जैक्टली में है कैसा। हमने क्या काम किया, नर्वस टिश्यू का एक छोटा सा सेक्शन लिया और उस सेक्शन को देखा। ये आपकी स्क्रीन पे नर्वस टिश्यू का एक छोटा सा सेक्शन दिखाई दे रहा है। जब इस सेक्शन को स्टडी किया तो पता चला कि नर्वस टिश्यू का फॉर्मेशन दो टाइप की सेल से होता है। एक सेल जो थी उसको बोलते अपन न्यूरॉन एंड दूसरी सेल जो थी उसको बोलते न्यूरोग्लियल सेल। हमने क्या देखा, न्यूरॉन जो होती है उसके तीन पार्ट होते हैं, एक डेंड्राइट, एक साइटोन या बॉडी पार्ट, एंड जो सबसे लंबा पार्ट है तीसरा उसको बोलते हैं एक्सोन। इन तीन पार्ट से मिलकर बनती है न्यूरॉन, और ये न्यूरॉन ही नर्वस सिस्टम की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है। नर्वस सिस्टम की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है। अब न्यूरॉन जो थी उसकी खास बात क्या थी कि न्यूरॉन में ये एबिलिटी थी कि न्यूरॉन किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलस को डिटेक्ट कर सकती थी, उसे रिसीव कर सकती थी एंड उसका ट्रांसमिशन कर सकती थी। यह एबिलिटी किसके पास थी? न्यूरॉन के पास। तो जब भी न्यूरॉन से बोले कि बता तू खास क्यों, तो न्यूरॉन बोली I can detect stimulus, I can receive stimulus and I can transmit stimulus. ये खास बात किसकी थी? न्यूरॉन की थी। लेकिन आपने इस डायग्राम में देख रहा है ये रेड रेड कलर के खूब सारे डॉट लगाए, ये एग्जैक्टली में न्यूरोग्लियल सेल है। बच्चे यहां पे डायग्राम में भी मैंने दिखाया न्यूरॉन तो एक बनाई एंड न्यूरोग्लियल सेल बनाई बहुत सारी। तो इसका मतलब कि नर्वस टिश्यू में ज्यादा संख्या में कौन सी सेल होती है? न्यूरोग्लियल सेल। और हमारी एनसीईआरटी माता ने एक बड़ी बेहतरीन बात कही, वो बोली कि नर्वस टिश्यू का या नर्वस सिस्टम का मोर देन 50% पार्ट क्या है? न्यूरोग्लियल सेल है। लेकिन इन न्यूरोग्लियल सेल में न्यूरॉन की तरह किसी भी स्टिमुलस को डिटेक्ट करने की एबिलिटी नहीं होती, किसी भी स्टिमुलस को रिसीव करने की एबिलिटी नहीं होती और किसी भी स्टिमुलस को ट्रांसमिट भी ये नहीं कर सकती। तो मैं ये कहूं तो फिर ये न्यूरोग्लियल सेल का काम क्या था?
बेटा इन न्यूरोग्लियल सेल का काम था इन न्यूरॉन को सपोर्ट प्रोवाइड करना एंड इन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। अब हमारे नर्वस सिस्टम में कई सारी न्यूरोग्लियल सेल्स प्रेजेंट होती है, लाइक एस्ट्रोसाइट सेल जो ब्लड ब्रेन बैरियर का फॉर्मेशन करती है, माइक्रोग्लियल सेल जो कि फैगोसाइटिक सेल्स है, स्वान सेल्स जो कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में न्यूरॉन के एक्सोन के अराउंड माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करती है, ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम सीएनएस में न्यूरॉन के एक्सोन के अराउंड माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये अपने पास बहुत इंपॉर्टेंट टाइप की क्या थी, न्यूरोग्लियल सेल। अब हम यहां से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात शुरू करते हैं ह्यूमन नर्वस सिस्टम या ह्यूमन neural सिस्टम के बारे में। बेटा ह्यूमन बीइंग के नर्वस सिस्टम को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक था सेंट्रल नर्वस सिस्टम एंड दूसरा था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। मैं आपको बता दूं सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो पार्ट, एक पार्ट को तो हमने बोल दिया ब्रेन एंड दूसरे पार्ट को हमने बोल दिया स्पाइनल कॉर्ड। ये बता दूं कि ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड ही वो जगह थी जहां पे किसी भी इंफॉर्मेशन पे प्रोसेसिंग होती थी एंड यही वो जगह थी जो बॉडी, बॉडी की एक्टिविटी को क्या करती थी, कंट्रोल करती थी। इसलिए सेंट्रल नर्वस सिस्टम को हमने बोला information processing and control centre. अपने पास दो पार्ट इसके किससे मिलके बना, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड से। मैं आपको बता दूं बच्चे कि ब्रेन जो होता है उस ब्रेन से निकलती है 12 पेयर्स क्रेनियल नर्व। ब्रेन से कितने पेयर, हमने बोला 12 पेयर्स क्रेनियल नर्व। जबकि ये जो स्पाइनल कॉर्ड है, इस स्पाइनल कॉर्ड से निकलती है बच्चे, वो निकलती है अपने पास 31 pairs spinal nerve. 31 pair spinal nerve किससे निकलती है, वो निकलती है स्पाइनल कॉर्ड से। चले दूसरा जो पार्ट था वो था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। बच्चे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का formation in cranial nerve and spinal nerve से होता है, मतलब 12 pair cranial nerve plus 31 pair spinal nerve मिलके किसका फॉर्मेशन करती है, ये करती है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का। इसका मतलब तो ये हुआ कि क्रेनियल नर्व वो जो ब्रेन के डायरेक्टली कांटेक्ट में है, स्पाइनल नर्व वो जो स्पाइनल कॉर्ड के डायरेक्टली कांटेक्ट में है, वो ही किसका फॉर्मेशन करती है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का। और ये क्रेनियल नर्व और स्पाइनल नर्व आगे जाके दूसरी न्यूरॉन के साथ साइनेप्स बनाती है। अब वो दूसरी न्यूरॉन जो थी उनके साथ साइनेप्स बनाएगी और उसके बेसिस पे इस पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक करेंगे ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम एंड दूसरा करेंगे सोमैटिक नर्वस सिस्टम। तो सवाल था कि जब भी पूछे कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या काम करता है, तो मैं कह दूं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम तो एक कम्युनिकेशन लिंक है, किस किस के बीच, peripheral body organs and central nervous system के बीच, सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बीच, जिसको हमने बोल दिया पीएनएस, पीएनएस। चले भैया, तो पीएनएस उन न्यूरॉन से बनता है जो डायरेक्टली कांटेक्ट में होती है किसके, central nervous system that is brain and spinal cord से। उनसे आगे जो न्यूरॉन जुड़ी होगी वो ही जाके फॉर्मेशन करेगी किसका, Autonomous nervous system and somatic nervous system का सवाल था। तो sir autonomous nervous system and somatic nervous system किसके पार्ट हुए? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के पार्ट हुए। अब ये ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम जो था इसके दो पार्ट थे, एक था सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, एक अपने पास था सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एंड दूसरा था पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। एक था सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एंड दूसरा था पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। ध्यान रखिएगा, जब भी कोई ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम के बारे में बात करके चले तो ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम जो होता है ये इंपल्स लेके जाने का काम करता है। कहां से? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इनवॉलेंट्री मसल्स के पास लेके जा सकता है, कार्डियक मसल्स के पास लेके जा सकता है और बॉडी के इंटरनल ऑर्गन जिनको बोलते हैं विसरल ऑर्गन उनके पास लेके जा सकता है। तो जब भी पूछे बताओ ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम क्या काम करता है, आप कहोगे सीएनएस से इंपल्स को लेके जाता है इनवॉलेंट्री मसल्स जिनको बोलते हैं स्मूथ मसल्स के पास, या कार्डियक मसल्स के पास, या बॉडी के विसरल ऑर्गन्स के पास। इसके कितने पार्ट? आप कहोगे दो पार्ट। कौन कौन से पार्ट? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम वो पार्ट था जो जनरली, मैंने वर्ड यूज किया जनरली, बॉडी के ऑर्गन्स की एक्टिविटी को बढ़ाने का काम करता है, जबकि दूसरा था पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो कि जनरली जनरली बॉडी के ऑर्गन्स की एक्टिविटी को घटाने का काम करता है। अरे जब ये सिंपैथेटिक बॉडी के ऑर्गन्स की एक्टिविटी को बढ़ाएगा तो बॉडी में एनर्जी का कंजप्शन बढ़ेगा, तो मतलब ये एनर्जी का कंजप्शन बढ़ाने का काम करता है। जबकि दूसरा क्या काम करता है? पैरासिम्पैथेटिक जब बॉडी के ऑर्गन्स की एक्टिविटी को घटाएगा तो बॉडी में एनर्जी का कंजप्शन घटेगा, तो मतलब ये बॉडी का बॉडी में एनर्जी का कंजप्शन घटाता है, मतलब बॉडी में एनर्जी को कंजर्व करने का काम करता है। कौन सा? पैरासिम्पैथेटिक। ध्यान रखना, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक दोनों एक दूसरे के अपोजिट वर्क करते हैं, दैट इज दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक वर्क करते हैं, ताकि बॉडी के ऑर्गन्स की एक्टिविटी जो थी वो एक कंट्रोल्ड मैनर में चलती रहे। ठीक है जी। अगला जो पार्ट है मेरे पास है वो सोमेटिक नर्वस सिस्टम। बेटा सोमेटिक नर्वस सिस्टम वो पार्ट था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंपल्स को लेके जाता है, वो लेके जाता है बेटा स्केलेटल मसल्स के पास, स्केलेटल मसल्स के पास। तो ध्यान रखना सोमेटिक नर्वस सिस्टम जो था वो वो पार्ट था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंपल्स किसके पास लेके जाता है, स्केलेटल मसल्स और वॉलेंट्री मसल्स के पास लेके जाता है, उसे बोलते हैं सोमेटिक नर्वस सिस्टम। अब बच्चे ध्यान रखना, एनसीईआरटी माता ने एक टर्म यूज की विसरल नर्वस सिस्टम। सीधी सी बात है कि जब जब अपन बात करके चल रहे हैं विसरल नर्वस सिस्टम के बारे में, तो ध्यान रखना विसरल नर्वस सिस्टम किसका पार्ट, आप कहोगे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का पार्ट है। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का वो पार्ट जो इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज करे किसके साथ, बॉडी के internal organ, that is visceral organ के साथ जब इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज करवाए तो नर्वस सिस्टम का वो पार्ट जो सीएनएस एंड बॉडी के विसरल ऑर्गन के बीच इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करवाए तो उसे ही अपन बोल के चलते हैं Visceral nervous system. तो मैं कह दूं विसरल नर्वस सिस्टम किसका पार्ट है? एक ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम का हिस्सा है। और ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम किसका? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का। इसलिए एनसीईआरटी लिखती है कि visceral nervous system is part of peripheral nervous system, जो क्या काम करता है? जो हेल्प करता है transmission of impulse between CNS and peripheral body, visceral body organs, body के इंटरनल ऑर्गन्स के बीच। ठीक बात है। अब हम हमारी कहानी शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले वो बात करते हैं, हमने बोला था कि नर्वस सिस्टम की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट क्या है? न्यूरॉन। तो हमने एक न्यूरॉन बाहर निकाली और इसकी स्ट्रक्चर बनाई। हमने आपसे बताया था कि अगर आप न्यूरॉन को देखोगे तो न्यूरॉन के अपने पास तीन पार्ट है। न्यूरॉन का सबसे पहला पार्ट जिसको बोलते हैं डेंड्राइट, न्यूरॉन का दूसरा पार्ट जिसको अपन बोलते हैं साइटोन, एंड न्यूरॉन का तीसरा पार्ट जिसको अपन बोलते हैं एक्सोन। इन तीन पार्ट से मिलकर बनी है वो कौन बनी है? न्यूरॉन। सबसे पहले बात करते हैं अपन डेंड्राइट के बारे में। बेटा डेंड्राइट जो है वो न्यूरॉन पर छोटे साइज के एंड ब्रांच्ड प्रोजेक्शन है जो कि साइटोन से अटैच्ड है। तो साइटोन से connected short and branched projection को क्या बोलते हैं? डेंड्राइट। जब बाहर से कोई भी स्टिमुलस आता है, बाहर से कोई भी क्या आया? स्टिमुलस आया, ये लीजिए, बाहर से कोई भी स्टिमुलस आया तो बाहर से आने वाले स्टिमुलस को रिसीव करने का काम करता है। वो रिसीव करने का काम कौन करता है? डेंड्राइट। डेंड्राइट पे ही ऐसे रिसेप्टर है जो बाहर से आने वाले स्टिमुलस को रिसीव करेगा और रिसीव करके उस स्टिमुलस को, उस इंफॉर्मेशन को लेके आएगा किसके पास? साइटोन की तरफ। तो जब भी पूछे डेंड्राइट कैसे है, आप कहोगे dendrite short and branched projections है और प्रोसेसेस है जो क्या काम करते हैं? स्टिमुलस को रिसीव करते हैं एंड उसका कंडक्शन करते हैं, ट्रांसमिशन करते हैं towards the cyton, towards the cyton. चले अब दूसरा पार्ट है वो है अपने पास साइटोन। साइटोन न्यूरॉन का सबसे बड़े साइज का, दैट इज लार्जेस्ट पार्ट है, और सेंट्रियोल को छोड़ के बाकी सारे के सारे सेल ऑर्गेनेल्स इंक्लूडिंग न्यूक्लियस वो किसके अंदर प्रेजेंट है? साइटोन के अंदर प्रेजेंट है। हमने बोला साइटोन ही न्यूरॉन का वो पार्ट है जो स्टिमुलस पे प्रोसेसिंग करता है। वो पार्ट कौन सा है? साइटोन। हमने क्या देखा, इस साइटोन वाले पार्ट में, डेंड्राइट वाले पार्ट में छोटे छोटे जो मैंने यहां से व्हाइट कलर के बनाए वो हमें ग्रेन्यूल्स दिखाई दिए। ये जो छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स है इनको एग्जैक्टली बोलते हैं निसल ग्रेन्यूल्स। क्या बोलते हैं? निसल ग्रेन्यूल्स। सवाल था सर ये साइटोन एंड डेंड्राइट में जो निसल ग्रेन्यूल है ये एग्जैक्टली में है क्या? बेटा ये निसल ग्रेन्यूल एग्जैक्टली में रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स है, या मैं कहूं राइबोसोम्स है, जिनका काम है प्रोटीन सिंथेसिस। तो जब भी पूछे निसल ग्रेन्यूल्स क्या है तो हमने बोला ये क्या है? फ्रेगमेंट्स ऑफ आर ई आर। और किस चीज में हेल्प करते हैं? हेल्प्स इन प्रोटीन सिंथेसिस।
ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करने का काम करते हैं। कौन? निसल ग्रेन्यूल्स। ध्यान रखना, निसल ग्रेन्यूल या तो डेंड्राइट में प्रेजेंट है या फिर साइटोन में, कभी भी एक्सोन पार्ट में निसल ग्रेन्यूल प्रेजेंट नहीं होते। तो एक्सोन पार्ट में कभी भी प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं हो सकता, लेकिन प्रोटीन तो प्रेजेंट होती है। एक्सोन में प्रोटीन होती है लेकिन प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं होता, यह बात याद रखनी है। चले, न्यूरॉन का तीसरा जो पार्ट था वो मेरे पास था एक्सोन। बेटा एक्सोन न्यूरॉन का लॉन्गेस्ट पार्ट है, इसीलिए इस एक्सोन को बोलते हैं functional unit of, functional unit of neuron, functional unit of neuron. इस एक्सोन का सबसे लास्ट वाला part that is distal part है। वो डिस्टल पार्ट जो होता है वो ब्रांच्ड पार्ट होता है, और उसके हर एक ब्रांच पे, एक्सोन टर्मिनल की हर एक ब्रांच पे देखिए, हर एक ब्रांच के लास्ट में एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही होगी, और ये जो बल्ब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है बच्चे, इसको अपन बोलते हैं साइनेप्टिक नोब। तो जब भी पूछे कि बताओ एक्सोन का कौन सा पार्ट ब्रांच्ड होता है, आप कहोगे एक्सोन का डिस्टल पार्ट ब्रांच्ड होता है, और उसकी हर एक ब्रांच के लास्ट में जो बल्ब लाइक स्ट्रक्चर है उसे क्या बोलते हैं? साइनेप्टिक नोब। जब इस साइनेप्टिक नोब को देखोगे तो इस साइनेप्टिक नोब के अंदर प्रेजेंट होती है साइनेप्टिक वेसिकल्स। क्या प्रेजेंट होती है? साइनेप्टिक वेसिकल्स। किसके अंदर? साइनेप्टिक नोब के अंदर। बच्चे ये साइनेप्टिक वेसिकल जो होती है इसमें कुछ केमिकल मटेरियल भरे होते हैं, और उन केमिकल मटेरियल को बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। क्या बोलते हैं? न्यूरोट्रांसमीटर। क्या बोलते हैं? न्यूरोट्रांसमीटर। तो जब भी बोले न्यूरोट्रांसमीटर कहां भरे होते हैं, आप कहोगे साइनेप्टिक वेसिकल में। साइनेप्टिक वेसिकल कहां मिलती है? साइनेप्टिक नोब में। और साइनेप्टिक नोब कहां पे प्रेजेंट है? आप कहोगे वो प्रेजेंट है डिस्टल एंड ऑफ एक्सोन में। चले अपन आगे। अब सवाल था सर ये एक्सोन न्यूरॉन का लॉन्गेस्ट पार्ट था, अब ये तो बताइए इस एक्सोन में इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन कैसे हो रहा था। हमने बोला कि अपने पास किसी भी इंफॉर्मेशन को रिसीव, स्टिमुलस को रिसीव किसने किया? डेंड्राइट ने। किधर लेके आया? साइटोन के पास। साइटोन ने उस पर की प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग के बाद वो इंफॉर्मेशन साइटोन से आगे बढ़ा, किधर आया? डेंड्राइट की तरफ, तो मैं सॉरी एक्सोन की तरफ। तो मैं कह दूं कि एक्सोन इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करता है अवे फ्रॉम द साइटोन, और उसको किधर लेके जाता है? एक्सोन टर्मिनल की तरफ। किधर लेके जाता है? एक्सोन टर्मिनल की तरफ लेके जाता है। और ये एक्सोन टर्मिनल वाला पार्ट ही था जो किसी दूसरी न्यूरॉन को इंफॉर्मेशन देगा या इस इंफॉर्मेशन को देगा मसल्स के पास। तो मैं ये कह दूं कि अपने पास एक्सोन जो था वो इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करता है, वो करता है away from the, away from the cyton towards the, towards the synapse. किसके पास लेके जाएगा? या तो साइनेप्स के पास या न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के पास। साइनेप्स वो था जिसके थ्रू एक न्यूरॉन से दूसरी न्यूरॉन में इंपल्स का ट्रांसमिशन हो रहा था, एंड न्यूरोमस्कुलर जंक्शन वो था जिसके थ्रू न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन जा रही थी मसल्स के पास। तो उस जंक्शन को हमने बोला था न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। तो इंफॉर्मेशन को साइनेप्स में या न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में लेके जाने का काम कौन करता है? एक्सोन।
अब हमने एक्सोन को देखा तो क्या देखा कि एक्सोन, ये व्हाइट वाला पार्ट एक्सोन है और एक्सोन की मेम्ब्रेन को बोलते हैं एक्सोलेमा। क्या बोलते हैं? एक्सोलेमा। हमने देखा इन एक्सोन के चारों तरफ पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में एक्सोन के चारों तरफ स्वान सेल लिपटी हुई है और ये स्वान सेल क्या थी? ये स्वान सेल अपने पास थी, ये न्यूरोग्लियल सेल थी जो किसके चारों तरफ लिपटी हुई है? एक्सोन के चारों तरफ। अरे एक्सोन के चारों तरफ स्वान सेल की एक कंटिन्यूअस लेयर प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Continuous layer. और स्वान सेल की वो कंटिन्यूअस लेयर जो होती है उसको बोलते हैं न्यूरिलेमा। क्या बोलते हैं? न्यूरिलेमा। तो स्वान सेल क्या फॉर्म करती है? हमने बोला form continuous layer called as neurilemma. तो जब भी कोई पूछे न्यूरिलेमा है क्या, तो आप कहोगे न्यूरॉन के एक्सोन के अराउंड स्वान सेल की जो कंटिन्यूअस लेयर है उसी को क्या बोलते हैं? न्यूरिलेमा। अब ये न्यूरिलेमा का फॉर्मेशन किससे हुआ? हमने बोला स्वान सेल की कवरिंग को क्या बोल दिया? न्यूरिलेमा। और ये स्वान सेल ही, स्वान सेल ही एक्सोन के चारों तरफ माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करती है। किसमें? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में। तो पीएनएस में माइलिन शीथ का फॉर्मेशन किसने किया? स्वान सेल ने किया। किसने किया? स्वान सेल ने किया। सवाल था सर ये माइलिन शीथ है, ये रेड वाला है, ये रेड वाला क्या था? माइलिन शीथ। अब देखिए स्वान सेल की लेयर तो ग्रीन वाली कंटिन्यूअस लेयर है, लेकिन माइलिन शीथ की लेयर कैसी लेयर है? डिसकंटिन्यूअस। आप देखिए कुछ जगह पर ये रेड वाली लेयर जो थी वो एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है, मतलब दो समीपवर्ती, दो एडजेसेंट माइलिन शीथ के बीच में गैप प्रेजेंट है, स्पेस प्रेजेंट है, और उस गैप को ही बोलते हैं नोड ऑफ रेनवियर। इसका मतलब माइलिन शीथ क्या है? माइलिन शीथ एक डिसकंटिन्यूअस लेयर है। माइलिन शीथ बनता किससे है? ये ग्लाइकोप्रोटीन एंड फॉस्फोलिपिड से बनता है, ग्लाइकोप्रोटीन एंड फॉस्फोलिपिड से बनता है। सवाल था सर आपने बोला कुछ एक जगह पर माइलिन शीथ एब्सेंट है, यस, इसका मतलब माइलिन शीथ कैसी लेयर हुई? आपने बोला जी डिसकंटिन्यूअस लेयर हुई। तो वो पॉइंट जहां पे माइलिन शीथ एब्सेंट होता है उन्हें बोलते हैं नोड ऑफ रेनवियर। उन्हें क्या बोलते हैं? नोड ऑफ रेनवियर। उन्हें क्या बोलते हैं? नोड ऑफ रेनवियर। और ध्यान रखना नोड ऑफ रेनवियर वो जगह थी जहां पे माइलिन शीथ तो होता है एब्सेंट, जहां पे माइलिन शीथ तो होता है एब्सेंट, लेकिन स्वान सेल की कवरिंग दैट इज न्यूरिलेमा होती है प्रेजेंट। क्यों? क्योंकि न्यूरिलेमा तो एक कंटिन्यूअस लेयर थी, जबकि माइलिन शीथ क्या था? एक डिसकंटिन्यूअस लेयर था। चले भैया अपना आगे, यहां पे जाके न्यूरॉन की स्ट्रक्चर वाला पोर्शन हुआ खलास। हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सवाल था सर अगर कोई पूछे कि आप हमें टाइप्स ऑफ न्यूरॉन बताइए on the basis of myelin sheath, on the basis of myelin sheath. आपको पता है माइलिन शीथ केवल और केवल किस पार्ट पे? आपने बोला एक्सोन पार्ट पे। आपसे कोई पूछे पीएनएस में माइलिन शीथ कौन बनाता है? आपने कहा स्वान सेल बनाती है। जब भी पूछे सेंट्रल नर्वस सिस्टम सीएनएस में कौन बता, बनाता है, आप कहोगे सर ओलिगोडेंड्रोसाइट बनाती है। ठीक है, तो माइलिन शीथ के बेसिस पे हम यहां पे पूरी की पूरी कहानी बात करके चल रहे हो बेटा, किसकी बात कर रहे हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की कहानी बात कर रहे हैं। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की कहानी बात कर रहे हैं। हमने क्या देखा कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को जब स्टडी करना शुरू किया तो हमने क्या देखा यहां पे कि माइलिनेटेड जो न्यूरॉन थी माइलिन शीथ के बेसिस पे वो दो टाइप की थी, एक थी माइलिनेटेड न्यूरॉन और दूसरी थी नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन, या मैं कह दूं अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन। नाम से ही पता चल रहा है, ऐसी न्यूरॉन जिसमें माइलिन शीथ प्रेजेंट होता है उसे बोलते हैं माइलिनेटेड न्यूरॉन, ऐसी न्यूरॉन जिसमें माइलिन शीथ एब्सेंट होता है उसे बोलते हैं नॉन माइलिनेटेड और अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन। अब सवाल था सर अब बताइए कि माइलिन शीथ किस पे प्रेजेंट होगा। चले बेटा, ऐसे सेल पे माइलिन शीथ प्रेजेंट होगा जिसको इंफॉर्मेशन का कंडक्शन तेज करना है, मतलब जहां पे माइलिन शीथ प्रेजेंट होगा वहां इंफॉर्मेशन के कंडक्शन होगा वो तेज होगा, मतलब स्पीड ऑफ इंपल्स कंडक्शन होगी ज्यादा, और जहां पे इंपल्स का कंडक्शन करना होगा धीरे धीरे वहां पे माइलिन शीथ प्रेजेंट नहीं होगा, मतलब वो न्यूरॉन होगी अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन। बड़ी प्यारी सी बात सुनना, सवाल पूछेगा अगेन, वो कहेगा सर आप बताइए कि माइलिनेटेड न्यूरॉन वो जिसमें myelin sheath present, unmyelinated neuron वो जिसमें माइलिन शीथ एब्सेंट। बोला हाँ कि ना। बोला आप दोनों तरह की न्यूरॉन को बॉडी से बाहर निकाल लो और फिर चेक करो। जब हमने दोनों तरह की न्यूरॉन को शरीर से बाहर निकाला और फिर चेक करके देखा तो हमने क्या देखा, माइलिनेटेड पे माइलिन शीथ प्रेजेंट था, माइलिन शीथ बनवाती कौन है, स्वान सेल। तो कहने का मतलब स्वान सेल की कवरिंग भी क्या थी, प्रेजेंट। चले नेक्स्ट, जब हमने अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन को चेक करके देखा तो उसमें माइलिन शीथ क्या था, एब्सेंट। हमने देखा कि माइलिन शीथ तो एब्सेंट था लेकिन स्वान सेल की कवरिंग उसमें भी क्या थी, प्रेजेंट। आंखें फटी की फटी रह गई, ओ my God ये क्या हो गया। माइलिनेटेड न्यूरॉन में माइलिन शीथ था और हमने बोला myelin myelin sheath Schwann cell, Schwann cell बनवाती है, तो सीधी सी बात है स्वान सेल की कवरिंग that is न्यूरिलेमा भी होनी चाहिए, ठीक बात है, हमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहां पे क्या हुआ, हाय क्या हुआ, ये क्या गजब हुआ, गजब क्या हुआ कि माइलिन शीथ तो नहीं है लेकिन स्वान सेल है, स्वान सेल की कवरिंग है। तो इसका मतलब क्या निकला, इसका मतलब यह निकला कि न्यूरॉन के अराउंड स्वान सेल की कवरिंग तो हर हाल में होगी, लेकिन कुछ न्यूरॉन में स्वान सेल माइलिन शीथ बनाएगी और कुछ न्यूरॉन में स्वान सेल की कवरिंग तो है लेकिन माइलिन शीथ नहीं बना रही। तो कहने का मतलब ऐसी न्यूरॉन, ऐसी न्यूरॉन जिसमें स्वान सेल की कवरिंग प्लस माइलिन शीथ दोनों है उसे बोलेंगे माइलिनेटेड न्यूरॉन, और ऐसी न्यूरॉन जिसमें स्वान सेल की कवरिंग तो है बट माइलिन शीथ नहीं है उसे बोलते हैं अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन। कंक्लूजन ये निकला कि चाहे न्यूरॉन माइलिनेटेड हो चाहे न्यूरॉन अनमाइलिनेटेड हो, स्वान सेल की कवरिंग that is न्यूरिलेमा तो हर हाल में प्रेजेंट होगा। सवाल था सर क्या आप एग्जांपल दे सकते हैं? यस, एनसीईआरटी माता कहती है कि ब्रेन की जो 12 पेयर न्यूरॉन निकली थी जिनको बोला था cranial neuron, and spinal cord की जो 31 पेयर न्यूरॉन निकली थी वो सारी की सारी ऐसी थी जिनमें माइलिन शीथ था, मतलब वो क्या थी, माइलिनेटेड। वो कैसी थी, माइलिनेटेड। फिर वो कह रहा है सोमेटिक नर्वस सिस्टम में इंपल्स लेके जाने वाली न्यूरॉन कैसी थी, unmyelinated. And autonomous nervous system की जो न्यूरॉन थी जो आगे इंपल्स लेके जा रही थी वो कैसी थी? अनमाइलेटेड, मतलब उसमें माइलिन शीथ नहीं था, केवल स्वान सेल की कवरिंग दैट इज न्यूरिलेमा से ही एक्सोन क्या था? कवर्ड था। ठीक है जी, यहां तक की बात मेरे हिसाब से क्लियर होगी। अपन थोड़ा आगे चलते हैं। नेक्स्ट, फिर हमने न्यूरॉन को क्लासिफाइड किया on the basis of function. हमने बोला कि फंक्शन के बेसिस पे न्यूरॉन तीन टाइप की होती है। सवाल था सर तीन टाइप कौन से? बेटा सबसे पहली को हमने बोल दिया सेंसरी और मैं कह दूं एफिरेंट न्यूरॉन, सेंसरी और मैं कह दूं एफिरेंट न्यूरॉन। दूसरे वाली, दूसरे वाली को हमने बोल दिया इंटर न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन या इंटरकनेक्टिंग न्यूरॉन। एंड तीसरे वाली को हमने बोल दिया मोटर या इफिरेंट न्यूरॉन, मोटर या इफिरेंट न्यूरॉन। सवाल था सर इनका मतलब क्या था? बेटा बॉडी के पेरिफेरल ऑर्गन, मान लीजिए मैंने हाथ पे पिन चुभोई, तो जब पिन चुभोई तो पिन चुभी इस सेंस को सीएनएस तक लेके जाने का काम जो न्यूरॉन करेगी उसको बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन। तो हमने बोला ऐसी न्यूरॉन जो सेंसरी ऑर्गन से इंपल्स को सेंट्रल नर्वस सिस्टम में लेके जाती है उस न्यूरॉन को बोलते हैं सेंसरी और एफिरेंट न्यूरॉन। अब सवाल था पिन चुभोई, अब ये इंपल्स पहुंचा, लेके कौन गई? सेंसरी न्यूरॉन। न्यूरॉन कहां लेके गई? मान लीजिए हमने कहा सीएनएस में लेके गई। सीएनएस ने उस पर प्रोसेसिंग की और अपना रेस्पॉन्स भेजा। उस रेस्पॉन्स को इफेक्टर ऑर्गन तक कि भैया हाथ को हटाओ, ये रेस्पॉन्स जो भेजा इस रेस्पॉन्स को सीएनएस से इफेक्टर ऑर्गन में जो लेके आएगी उस न्यूरॉन को बोलेंगे मोटर न्यूरॉन। तो जब भी कोई कहे मोटर न्यूरॉन क्या काम करती है तो मैं कह दूं कि मोटर न्यूरॉन सीएनएस से रेस्पॉन्स को इफेक्टर ऑर्गन, या मैं एनसीईआरटी की लैंग्वेज में बोलूं पेरिफेरल ऑर्गन, या मैं कह दूं पेरिफेरल ऑर्गन तक लेके आने का काम करती है, उसे बोलते हैं मोटर या इफिरेंट न्यूरॉन। अब सवाल था सर फिर ये इंटर न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन या इंटरकनेक्टिंग न्यूरॉन क्या होती है? नाम से ही पता चल रहा है, सेंसरी न्यूरॉन को मोटर न्यूरॉन से कनेक्ट करने वाली न्यूरॉन को, सेंसरी न्यूरॉन को मोटर न्यूरॉन से कनेक्ट करने वाली न्यूरॉन को ही बोलते हैं इंटर न्यूरॉन। क्या बोलते हैं? इंटर न्यूरॉन। चले भैया ये तीनों के हो गए काम। एक सीएनएस से रेस्पॉन्स को इफेक्टर ऑर्गन में लाएगी मोटर या इफिरेंट, एक सेंसरी ऑर्गन से इंपल्स को सीएनएस में लेके जाएगी सेंसरी या एफिरेंट। जो सेंसरी और मोटर को आपस में जोड़े और मेरे को एफिरेंट या इफिरेंट को आपस में जोड़े उसे बोलते हैं इंटर न्यूरॉन या इंटरकनेक्टिंग न्यूरॉन। तीसरी अपने पास थी number of, number of dendrite and axon के बेसिस पे। नंबर ऑफ डेंड्राइट और एक्सोन के बेसिस पे न्यूरॉन को फाइव टाइप में डिवाइड किया। सबसे पहले एपोलर न्यूरॉन। बेटा एपोलर न्यूरॉन वो थी जिसमें केवल और केवल साइटोन प्रेजेंट था, ना तो एक्सोन था ना ही डेंड्राइट। ये हमें नहीं मिलती, ये मिलती है हाइड्रा लाइक सिलेंट्रेटा के मेंबर में। चले नेक्स्ट, दूसरी थी यूनिपोलर। बेटा यूनिपोलर न्यूरॉन वो थी जिसमें केवल एक ही प्रोसेस था, मतलब साइटोन एंड दूसरा क्या था, एक्सोन, जिसमें डेंड्राइट कंप्लीटली एब्सेंट होते हैं, उसे बोलते हैं यूनिपोलर न्यूरॉन। एम्ब्रियोनिक स्टेज में हमारे शरीर की जो न्यूरॉन होती है वो कैसी होती है, यूनिपोलर न्यूरॉन होती है। नेक्स्ट, अगली मेरे पास है बाइपोलर। बाई का मतलब टू, ऐसे न्यूरॉन जिसमें साइटोन से दो प्रोसेस जुड़े हो, एक तो अपने पास हो डेंड्राइट और एक अपने पास क्या हो, एक्सोन। डेंड्राइट भी एक और एक्सोन भी एक, उसे बोलते हैं बाइपोलर न्यूरॉन। हमारी आंखों के रेटिना में मैंने पढ़ा, पढ़ाया था आईज वाले पोर्शन में, आंखों के रेटिना वाले पार्ट में कैसी होती है, bipolar neuron. Next, pseudo unipolar. Pseudo, pseudo का मतलब फॉल्स, मतलब ये एग्जैक्टली में यूनिपोलर नहीं होती, लेकिन हमें यूनिपोलर जैसी दिखाई दे रही है, मतलब हमें दिखाई दे रहा है कि उसका कितना प्रोसेस है, एक ही प्रोसेस है जो जुड़ा हुआ है किससे, साइटोन से। कैसे, हमें लगा ये साइटोन है और साइटोन से जुड़ा हुआ क्या था, ये एक एक्सोन, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं होता। इसका ये वाला पार्ट जो था ये वर्क करता है, वो करता है डेंड्राइट की तरह, और ये वाला पार्ट वर्क करता है एक्सोन की तरह, लेकिन हमें यहां से जुड़ा हुआ कितना प्रोसेस दिखाई दे रहा है, एक, इसलिए हमने बोल दिया स्यूडो यूनिपोलर न्यूरॉन। और ये pseudo unipolar neuron spinal cord के डोर्सल रूट गैंग्लिया में मिलती है और ये नेचर में होती है sensory, that is afferent neuron. चले नेक्स्ट, अंतिम अपने पास है मल्टीपोलर। नाम से मल्टी, मल्टी मतलब मैनी, मतलब साइटोन से बहुत सारे प्रोसेस जुड़े हुए हैं। सर बहुत सारे क्या, अपने पास बात करके चले तो ये साइटोन था और इस साइटोन से बहुत सारे तो जुड़े हुए हैं बेटा, वो जुड़े हुए हैं डेंड्राइट्स, बहुत सारे तो क्या जुड़े हुए हैं, डेंड्राइट, और केवल और केवल एक जुड़ा हुआ है एक्सोन। तो जब किसी न्यूरॉन में बहुत सारे डेंड्राइट हो और एक एक्सोन हो तो उसे बोलते हैं मल्टीपोलर न्यूरॉन। एग्जैक्टली में हमारे शरीर की मोस्टली न्यूरॉन कैसी होती है, मल्टीपोलर न्यूरॉन। तो ये पढ़ लिए दोस्तों हमने न्यूरॉन के टाइप। यहां तक की बात फिनिश है, चले छप गए दिमाग में, चलो तो भाई साहब आगे देखो। अब बात करते हैं, वो बात करते हैं generation and conduction of nerve impulse, कि न्यूरॉन में इंपल्स का कंडक्शन कैसे होता है। याद करो हमने बोला था कि हमारी बॉडी में दो सेल ऐसी है जो एक्साइटेबल है, जो कैसी है, एक्साइटेबल है, एक तो न्यूरॉन एंड दूसरी मसल, दूसरी मसल। अब सवाल था एनसीईआरटी माता ने न्यूरॉन के बारे में क्या लिखा, एनसीईआरटी माता लिखती है neurons are excitable cells because their membranes are in polarised state, their membranes are in polarised state. अब सवाल था सर इस पोलराइज्ड स्टेट का मतलब क्या है, इस पोलराइज्ड स्टेट का मतलब क्या है कि न्यूरॉन की मेम्ब्रेन पोलराइज्ड स्टेट में, इसका मतलब क्या है बेटा, इसका मतलब यह है कि न्यूरॉन की जो मेम्ब्रेन है वो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड है, वो इलेक्ट्रिकली क्या है, चार्ज्ड है। सवाल था सर कैसे, बड़े ध्यान से देखिएगा बच्चे, यहां पे मैंने आपके सामने न्यूरॉन बनाई है और ये न्यूरॉन के एक्सोन पार्ट की मेम्ब्रेन है। न्यूरॉन के एक्सोन की मेम्ब्रेन को अपन बोलते हैं एक्सोलेमा।
क्या बोलते हैं? एक्सोलेमा। हमने बोला ये एक्सोलेमा थी किसकी मेम्ब्रेन? न्यूरॉन की मेम्ब्रेन। और न्यूरॉन के अंदर, न्यूरॉन के अंदर, न्यूरॉन के एक्सोन पार्ट के अंदर जो फ्लूइड भरा था उसे बोल दिया एक्सोप्लाज्म, और बाहर वाले फ्लूइड को बोला ECF, that is extra cellular fluid. हमने क्या देखा, हमने एक्सोप्लाज्म का थो-, थोड़ा सा सैंपल लिया एंड फिर इस ईसीएफ का थोड़ा सा सैंपल लिया और दोनों को लैब में स्टडी किया। जब स्टडी किया तो पता चला कि एक्सोप्लाज्म में के प्लस बहुत सारे हैं, Na प्लस बहुत कम है, फॉस्फेट बहुत सारे, सल्फेट बहुत सारे एंड नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन भी बहुत सारी है। जब हमने ईसीएफ को स्टडी किया तो पता चला वहां NaC, Na प्लस बहुत सारे, K प्लस बहुत कम, कैल्शियम बहुत सारे और Cl माइनस बहुत सारे। तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि एक्सोप्लाज्म एंड ईसीएफ को जब देखता हूं तो इन दोनों में आयनिक कंसंट्रेशन में क्या है, डिफरेंस, और आयनिक कंसंट्रेशन में डिफरेंस है, इसीलिए एक्सोन की जो न्यूरॉन और एक्सोन की मेम्ब्रेन है वो इलेक्ट्रिकली क्या है, चार्ज्ड। और जब मेम्ब्रेन इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड होती है तो उसे बोलते हैं पोलराइज्ड स्टेट। क्या बोलते हैं? Polarised state. अब हमने क्या बोला कि अगर रेस्टिंग स्टेज में, रेस्टिंग स्टेज में एक न्यूरॉन को देखोगे तो उसकी अंदर वाली सरफेस पे होता है नेगेटिव चार्ज एंड बाहर वाली सरफेस जो होती है उस पे होता है पॉजिटिव चार्ज। बाहर वाली सरफेस पे होता है वो कैसा होता है? पॉजिटिव चार्ज। सवाल था सर एक रेस्टिंग स्टेज में न्यूरॉन में ये होना जरूरी है? हाँ भैया, एक रेस्टिंग स्टेज में न्यूरॉन में अंदर वाली सरफेस पे नेगेटिव चार्ज एक्सोलेमा की और बाहर वाली सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज रहना जरूरी है। और इसको मेंटेन रखने के लिए इस सेल की सेल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते चैनल्स। आपको पता है सेल की सेल मेम्ब्रेन सेलेक्टिवली परमिएबल है, उसमें बहुत सारे आयन चैनल्स हैं। जैसे मोटे मोटे बात करके चले तो हम यहां तीन टाइप के चैनल्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला चैनल है मेरे पास ओपन चैनल, जो कि ऑलवेज ओपन होता है। ऑलवेज क्या होता है बेटा, ये ये चैनल ऑलवेज ओपन होता है, हर हाल में खुला होता है, चाहे न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेज में हो, चाहे डीपोलराइज्ड स्टेज में हो, चाहे उसका रिपोलराइजेशन हो, हर हाल में क्या रहेगा, ओपन। दूसरे चैनल जो थे मेरे पास उनको बोलते हैं VGC, that is voltage gated channels. ये वोल्टेज गेटेड चैनल तभी ओपन होते हैं जब मेम्ब्रेन के पोटेंशियल में कोई चेंज आता है और वोल्टेज में कोई चेंज आता है, तभी ओपन होते हैं, उससे पहले ओपन नहीं होंगे। चले भैया नेक्स्ट, तीसरा था सोडियम पोटेशियम पंप। तीसरा था सोडियम पोटेशियम पंप। बेटा याद रखना हमारी बॉडी की लगभग 80% एनर्जी जो है वो इसी पंप को एक्टिव रखने में, एक्टिव रखने में, चालू रखने में खर्च होती है। और ये सोडियम पोटेशियम पंप जो था ये एक एक्टिव प्रोसेस के थ्रू रन होते हैं। मतलब हमने बोला कि यहां पे आयंस का एक्सचेंज होता है, वो कैसे प्रोसेस से, एक्टिव प्रोसेस से होता है, जिसमें एटीपी खर्च होते हैं। सवाल था सर सोडियम पोटेशियम पंप में, पंप में आयंस का एक्सचेंज कैसे होता है? हमने कहा कि भैया एक्टिव प्रोसेस के थ्रू। बोला सर ये बताओ ना कौन से आयन किधर से किधर मूवमेंट करेंगे। हाँ ये काम की बात है बेटा, ध्यान रखना जब भी <coughs> सोडियम पोटेशियम पंप चलेगा तो अंदर से एक्सोप्लाज्म से तीन Na प्लस जो थे वो ईसीएफ में आते हैं सोडियम पोटेशियम पंप के थ्रू। एक्सोप्लाज्म से तीन Na प्लस जो थे वो कहां आएंगे? ईसीएफ में आएंगे। एंड ईसीएफ से केवल केवल दो के प्लस जो थे वो कहां जाएंगे? एक्सोप्लाज्म में जाएंगे। किसके through? Na plus K plus pump के थ्रू। और इस प्रोसेस में एटीपी क्या होते हैं? खर्च। तो जब भी कहे सोडियम पोटेशियम पंप में क्या होता है, आप कहोगे तीन Na प्लस जो थे वो एक्सोप्लाज्म से ईसीएफ में आते हैं, उसके बदले में दो के प्लस जो थे, दो के प्लस जो थे वो ईसीएफ से एक्सोप्लाज्म में जाते हैं। यही था मेरे पास सोडियम पोटेशियम पंप, यही था मेरे पास सोडियम पोटेशियम पंप। अब सवाल था सर अगर एक न्यूरॉन को रेस्टिंग स्टेज में देखें तो रेस्टिंग स्टेज में आप ये बोल रहे हो कि न्यूरॉन की रेस्टिंग स्टेज में न्यूरॉन किसी इंपल्स का कंडक्शन नहीं करती, नहीं, वो तो रेस्ट कर रही है, वो तो रेस्ट कर रही है। और रेस्टिंग स्टेज में ये एक्सोलेमा जो था इसकी इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज और अंदर वाली सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज होता है। रेस्टिंग स्टेज को पहचाने कैसे? रेस्टिंग स्टेज वो थी जिसमें एक्सोलेमा की इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज और बाहर वाली पे कैसा चार्ज था? पॉजिटिव चार्ज। और न्यूरॉन किसी भी इंपल्स का कंडक्शन नहीं कर रही होती है। ध्यान रखना, रेस्टिंग स्टेज में ये एक्सोलेमा जो होती है ये हाईली परमिएबल होती है, किसके लिए? के प्लस के लिए। लेकिन Na प्लस के लिए ऑलमोस्ट क्या होती है? इंपरमिएबल। Na प्लस के लिए ऑलमोस्ट क्या होती है? इंपरमिएबल, इंपरमिएबल होती है। चले भैया अगली बात याद रखना कि एक्सोलेमा जो थी वो एक्सोलेमा इस नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन के लिए भी होती है इंपरमिएबल। जब भी पूछे कि बताओ एक रेस्टिंग न्यूरॉन में एक्सोलेमा नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन के लिए परमिएबल कि इंपरमिएबल, आप कहोगे इंपरमिएबल। पूछोगे गुरुजी क्यों? वो इसलिए क्योंकि नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन जो है वो एक मैक्रोमोलिक्यूल है और इतने बड़े साइज की चीज एक्सोलेमा को क्रॉस करके बाहर नहीं निकल सकती, इसलिए इसके लिए क्या होती है? इंपरमिएबल। चले सवाल था सर आपने कहा कि रेस्टिंग स्टेज में, रेस्टिंग स्टेज में एक्सोलेमा की इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज, बाहर वाली पे पॉजिटिव चार्ज, ऐसा क्यों? आप देखिए एक्सोप्लाज्म में बहुत सारे नेगेटिव आयंस हैं जिनकी कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है as compare to outer side, जबकि आउटर साइड में पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू या with respect to inner side, इसलिए इनर साइड हमें क्या दिखाई दे रही है? Negatively charge, and outer side क्या दिखाई दे रही है? पॉजिटिवली चार्ज। किसके बेसिस पे? आयंस की कंसंट्रेशन के बेसिस पे। चले अपन आगे बड़े ध्यान से देखिएगा। सवाल था तो सर आप कहानी सुनाइए सीधा, रेस्टिंग स्टेज को क्या बोलते हैं? बेटा रेस्टिंग स्टेज को ही बोलते हैं पोलराइज्ड स्टेज। और मैंने बोला कि अगर आप एक्सोप्लाज्म को देखोगे तो एक्सोप्लाज्म में के प्लस बहुत ज्यादा, Na प्लस बहुत कम। अगर आप ईसीएफ को देखोगे तो Na प्लस बहुत ज्यादा और के प्लस बहुत कम। यहां पे आपने क्या देखा कि रेस्टिंग स्टेज में एक्सोलेमा की इनर सरफेस पे कैसा charge? Negative charge. Outer surface पे कैसा चार्ज? Positive charge. अगर मैं एक वोल्टमीटर लगा के इनर एंड आउटर सरफेस पर पोटेंशियल को मेजर करूं तो उसे बोलते हैं रेस्टिंग membrane potential, resting membrane potential that is RMP बोलते हैं, उसकी वैल्यू होती है, वो होती है minus seventy milli volt, minus seventy milli volt. ये रेस्टिंग स्टेज में ही होता है। इस माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट को मेंटेन रखना जरूरी है, तभी न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेज में रहेगी और वो किसी भी स्टिमुलस को रिसीव करके उसका कंडक्शन कर सकती है। चले अब सवाल था सर रेस्टिंग स्टेज में कौन कौन से चैनल खुले रहते हैं? बेटा रेस्टिंग स्टेज में हमने बोला ओपन चैनल तो हर हाल में खुले रहते हैं, तो रेस्टिंग स्टेज में क्या होते हैं? ओपन। लेकिन वीजीसीज वो केवल जब वोल्टेज में चेंज आता है तभी खुलते हैं, मतलब रेस्टिंग स्टेज में रहते हैं क्लोज, कोई भी काम नहीं कर रहे होते। जब भी पूछे सोडियम पोटेशियम पंप, हमने कहा यह भी रेस्टिंग स्टेज में होता है चालू, और रेस्टिंग स्टेज में न्यूरॉन की एक्सोलेमा जो थी वो नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन के लिए कंप्लीटली इंपरमिएबल, सोडियम आयन के लिए ऑलमोस्ट इंपरमिएबल और पोटेशियम आयंस के लिए हाईली परमिएबल होती है। चले भैया अपना आगे, यहां तक की बात क्लियर है। अब ये कहानी थी रेस्टिंग स्टेज की। अब सवाल था सर न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन कैसे होता है और कौन से आयंस उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। हमने बोला ये न्यूरॉन कोई अपनी रेस्टिंग स्टेज में है और इस रेस्टिंग स्टेज में इस न्यूरॉन का आरएमपी जो था उस आरएमपी की वैल्यू थी माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, इतना आरएमपी था। एक्सोलेमा की इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज, बाहर वाली पे पॉजिटिव चार्ज। चले भैया हमने बोला कि इस न्यूरॉन को रेस्टिंग स्टेज से कौन सी स्टेज में जाना है? एक्साइटेड स्टेज में। हमने बोला अपने पास यहां पे कोई थ्रेशोल्ड स्टिमुलस आया और जो ये स्टिमुलस आया, स्टिमुलस को रिसीव किसने किया? स्टिमुलस को रिसीव करने का काम किया डेंड्राइट ने। जो ही ये स्टिमुलस आया, स्टिमुलस को डेंड्राइट ने रिसीव किया, साइटोन से होता हुआ वो पहुंचा एक्सोन में। जो ही यहां एक्सोन में कोई स्टिमुलस आएगा, अगर वो थ्रेशोल्ड स्टिमुलस है तो तुरंत के तुरंत, हमने बोला अगर वो थ्रेशोल्ड स्टिमुलस है तो तुरंत के तुरंत न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन होना क्या हो जाएगा? शुरू। हमने बोला जो ही स्टिमुलस आया, स्टिमुलस के आते ही इस एक्सोलेमा की मेम्ब्रेन के पोटेंशियल में या एक्सोलेमा के पोटेंशियल में क्या हुआ? चेंज। और चेंज होते ही क्या हुआ? सोडियम के वीजीसी ओपन हुए। सोडियम के वीजीसीज क्या हुए? ओपन। ओपन चैनल तो हर हाल में ओपन ही थे, सोडियम के वीजीसीज क्या हुए? ओपन। ध्यान रखना केवल सोडियम के वीसी, सॉरी, केवल सोडियम के वीजीसीज ओपन होते हैं, पोटेशियम के वीजीसी तो अभी क्या होते हैं? क्लोज। पोटेशियम के वीजीसीज क्या होते हैं? क्लोज। केवल किसके ओपन हुए? सोडियम के हुए। एंड सोडियम पोटेशियम पंप जो पहले चल रहा था रेस्टिंग स्टेज में, वो भी क्या हो गया? बंद। वो भी क्या हो गया? बंद। अब ये सोडियम के वीजीसी जो थे ये ओपन हुए, लेकिन ओपन होते वो होते शॉर्ट टाइम के लिए।
ओपन हुए वो कितने टाइम के लिए? शॉर्ट टाइम के लिए। इसलिए एनसीईआरटी माता कहती है कि sodium voltage gated channels are short lived. क्यों बोला? क्योंकि वो थोड़े टाइम के लिए ओपन होते हैं। जो ही सोडियम के वीजीसी जो ओपन होंगे, सोडियम आयंस का डिफ्यूजन होगा। सोडियम आयंस का क्या होगा? डिफ्यूजन। और डिफ्यूजन में आयन कहां जाते हैं? हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। तो दोस्तों देखो, हायर कंसंट्रेशन सोडियम की कहां पे? आप कहोगे सर हायर कंसंट्रेशन तो बाहर थी, तो बाहर से लगातार Na प्लस जो थे वो अंदर जाने लगे। लगातार Na प्लस जो थे वो Na प्लस कहां जाने लगे? लगातार लगातार Na प्लस अंदर जाने लगे। जब बाहर से लगातार Na प्लस अंदर जाने लगे तो अंदर पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन लगातार बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, वो लगातार बढ़ती गई, बढ़ती गई, जिसकी वजह से न्यूरॉन की इनर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज हो गया और बाहर वाली पे कैसा चार्ज हो गया? नेगेटिव। अब इस स्टेज को हम बोलते हैं न्यूरॉन की एक्साइटेड स्टेज। और इस एक्साइटेड स्टेज में जब हमने वोल्ट मीटर लगा के दोनों सरफेस के बीच पोटेंशियल को चेक किया तो हमने देखा कि उस पोटेंशियल की वैल्यू थी लगभग plus thirty milli volt, plus thirty milli volt. कौन सी स्टेज में थी? एक्साइटेड स्टेज में। तो इसे बोलते हैं एक्साइटेड मेम्ब्रेन पोटेंशियल, या इसी को बोलते हैं एक्शन पोटेंशियल, या इसी को बोलते हैं एक्शन पोटेंशियल। तो जब भी पूछे बताओ एक्शन पोटेंशियल और एक्साइटेड मेम्ब्रेन पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होती है, आप कहोगे thirty milli volt plus thirty milli volt और प्लस साइन ये बात रिप्रेजेंट करता है कि अंदर वाली सरफेस पे कैसा चार्ज, आप कहोगे पॉजिटिव चार्ज। बेटा ये जो एक्साइटेड मेम्ब्रेन पोटेंशियल और एक्शन पोटेंशियल है, एग्जैक्टली में हम इसे ही बोल देते हैं इंपल्स। इसी को क्या बोल देते हैं? इंपल्स। सीधा सवाल पूछेगा, बताओ जब न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन होता है तो कौन से चैनल ओपन होते हैं? तो आप कहोगे ओपन चैनल ओपन होंगे एंड सोडियम के वीजीसी जो ओपन होंगे, बाकी सब क्या होंगे? क्लोज। वो पूछेगा कौन से आयंस न्यूरॉन के डीपोलराइजेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, आप कहोगे सोडियम। सोडियम कहां जाते हैं? ईसीएफ से एक्सोप्लाज्म में जाते हैं, जिसको बोलते हैं इनफ्लक्स ऑफ सोडियम। क्या हुआ? Influx of sodium. Sodium ion के इनफ्लक्स की वजह से क्या हुआ? अपने पास डीपोलराइजेशन हुआ। चले भैया, अब कह रहा है कि न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन हो गया, अब इस न्यूरॉन का रिपोलराइजेशन कैसे होगा? रिपोलराइजेशन का मतलब है एक एक्साइटेड न्यूरॉन का दोबारा से अपनी रेस्टिंग स्टेज में लौटना, दैट इज रेस्टिंग स्टेज को रिस्टोर करना, उसे ही अपन क्या बोलते हैं? रिपोलराइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिपोलराइजेशन। अब देखिए, अब वो कह रहा है कि भाई साहब एक न्यूरॉन जो थी वो एक्साइटेड स्टेज में थी, उसका रिपोलराइजेशन कैसे होगा? हमने बोला ये एक्साइटेड स्टेज में न्यूरॉन है जिसके एक्सोलेमा की इनर सरफेस पे कैसा चार्ज? पॉजिटिव चार्ज, बाहर वाली पे कैसा? नेगेटिव। और यहां पे एक्साइटेड मेम्ब्रेन पोटेंशियल की वैल्यू है वो अपने पास है प्लस थर्टी मिली वोल्ट। इतनी वैल्यू है कि नहीं है?
चले, अब सवाल था कि सर बताइए इस न्यूरॉन का रिपोलराइजेशन कैसे होगा। बेटा न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन हुआ किसकी वजह से हुआ? क्योंकि Na प्लस के वीजीसी खुले थे, लेकिन Na प्लस के वीजीसी तो थोड़ी देर खुले थे, थोड़ी देर खुले थे। थोड़ी देर के बाद जो ही Na प्लस के वीजीसी बंद होंगे, जो ही Na प्लस के वीजीसी बंद होंगे, तो याद करो ओपन चैनल तो हर हाल में खुले ही थे, ये तो खुले रहेंगे। जो ही अपने पास Na प्लस के वीजीसी क्लोज हुए, तुरंत के तुरंत, तुरंत के तुरंत के प्लस जो था उस के प्लस के वीजीसी जो ओपन हो गए। तुरंत के तुरंत के प्लस के वीजीसी क्या हो गए? ओपन। जो ही Na प्लस के बंद हुए तुरंत के तुरंत के प्लस के वीजीसी क्या हो गए? Open. And sodium potassium pump जो कि इनएक्टिव हो गया था वो भी क्या हो गया? एक्टिव। ध्यान रखना के प्लस के वीसी, वीजीसी जो थे वो सोडियम के वीजीसी की तुलना में ज्यादा समय तक खुले होते हैं। तो हमने बोला ये अपने पास कितने टाइम के लिए? लॉन्ग टाइम के लिए है, लॉन्ग टाइम के लिए है, दैट इज ये लॉन्ग लास्टिंग है। चले तो सोडियम की तुलना में पोटेशियम के वीजीसी ज्यादा लंबे टाइम तक खुले रहते हैं। चले भैया, तो एक खास बात आपने देखी, जब न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेज में थी तो सोडियम पोटेशियम पंप चालू था, जब न्यूरॉन का डीपोलराइजेशन हुआ तो सोडियम पोटेशियम पंप क्या हो गया? बंद। जब न्यूरॉन का रिपोलराइजेशन हुआ तो सोडियम पोटेशियम पंप दोबारा से चालू था। तो मैं कह दूं कि केवल न्यूरॉन के डीपोलराइजेशन के समय ही सोडियम पोटेशियम पंप बंद होता है, बाकी हर हाल में सोडियम पोटेशियम पंप चालू होता है, क्योंकि इसे, इसे आयनिक डिस्ट्रीब्यूशन को मेंटेन रखना है ताकि नर्व इंपल्स का कंडक्शन आसानी से किया जा सके। अब सवाल था सर जो ही Na प्लस के वीजीसी क्लोज हुए तो तुरंत के तुरंत Na प्लस का इन्फ्लक्स होना क्या हो गया? बंद। पोटेशियम के पीजीसी वीजीसी क्या हो गए? ओपन। तो अब पोटेशियम आयन जो थे उनका होगा डिफ्यूजन। कहां होगा? क्या होगा? डिफ्यूजन। डिफ्यूजन होगा तो डिफ्यूजन में आयन कहां जाते हैं? हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। तो इसका मतलब मेरे दोस्तों कि अब कहानी पलटेगी, सीन पलटेगा। के प्लस की हाई कंसंट्रेशन कहां पे? एक्सोप्लाज्म में। लो कंसंट्रेशन कहां पे? ईसीएफ में। तो हमने बोला के प्लस लगातार एक्सोप्लाज्म से ईसीएफ में आने लगेंगे। यस, ये लीजिए, लगातार के प्लस बाहर निकल रहे हैं, लगातार के प्लस बाहर निकल रहे हैं, के प्लस बाहर निकल रहे हैं, के प्लस बाहर निकल रहे हैं। जब लगातार के प्लस बाहर आएंगे तो अंदर से पॉजिटिव चार्ज का क्या होने लगेगा? लॉस। अंदर पॉजिटिव चार्ज की कमी होगी, मतलब नेगेटिव चार्ज बढ़ने लगा, बढ़ने लगा। इसी वजह से हमने क्या देखा कि धीरे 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 न्यूरॉन में अंदर वाली सरफेस पे कैसा चार्ज आ गया? नेगेटिव। बाहर वाली सरफेस पे कैसा चार्ज आ गया? कैसा चार्ज आ गया? पॉजिटिव। और इसी दौरान एक्सिस के प्लस आयंस के बाहर निकलने की वजह से न्यूरॉन में एक स्टेज आती है जिसको बोलते हैं हाइपरपोलराइजेशन स्टेज। वो हाइपरपोलराइजेशन स्टेज किसकी वजह से आती है? एक्सिस के प्लस के बाहर निकलने की वजह से। लेकिन न्यूरॉन बाद में दोबारा से एक हाइपर पोलराइज्ड न्यूरॉन दोबारा से अपनी polarised stage that is resting stage को रिस्टोर कर लेती है। मतलब फाइनली न्यूरॉन कौन सी स्टेज को रिस्टोर कर लेगी? रेस्टिंग स्टेज को। और उस रेस्टिंग स्टेज में आरएमपी उसका कितना हो जाना चाहिए? माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट हो जाना चाहिए। तो न्यूरॉन कौन सी स्टेज में चली जाएगी? रेस्टिंग स्टेज में। तो एक एक्साइटेड न्यूरॉन का दोबारा से अपनी रेस्टिंग स्टेज को रिस्टोर करना, इस प्रोसेस को ही बोलते हैं रिपोलराइजेशन। और इस रिपोलराइजेशन के लिए कौन से आयंस रेस्पॉन्सिबल? आप कहोगे सर के प्लस। बोला के प्लस कहां से कहां जाते हैं? आप कहोगे एक्सोप्लाज्म से ईसीएफ में आते हैं, मतलब बाहर निकलते हैं। तो मैंने बोला ये क्या हुआ? ये अपने पास हुआ efflux, efflux of K plus. K plus ions के इफ्लक्स की वजह से क्या हो गया? रिपोलराइजेशन हो गया। बस इतनी सी बात याद रखनी है। कौन कौन से चैनल्स खुले थे, कौन से बंद थे, वो अपने मेंशन कर दिए। चले जी नेक्स्ट सवाल था, गुरुजी आप ये बताइए कि ये कहानी तो आपने एक न्यूरॉन के अंदर इंपल्स जो था, एक्शन पोटेंशियल जो था, या मैं कहूं इलेक्ट्रिकल करंट जो था, वो कैसे ट्रेवल कर रहा था, वो बात बताई। आप बताइए एक न्यूरॉन से दूसरी न्यूरॉन में कैसे जाएगा? बेटा दो न्यूरॉन्स के बीच ऐसा जंक्शन जिसके थ्रू एक न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन दूसरी न्यूरॉन में होता है, उसे बोलते हैं साइनेप्स। ये साइनेप्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रिकल साइनेप्स, दूसरा होता है केमिकल साइनेप्स। इलेक्ट्रिकल साइनेप्स जो होता है वो हमारी बॉडी में रेयरली प्रेजेंट होता है, मतलब हमारी बॉडी में जनरली कैसा साइनेप्स प्रेजेंट है? केमिकल साइनेप्स। तो अब पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के बारे में, बड़ी ध्यान से देखना। इस इलेक्ट्रिकल साइनेप्स में क्या होता है, अपने पास जब भी साइनेप्स बनेगा तो साइनेप्स में तीन चीजें होती है। कौन कौन सी चीजें? एक होती है प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, एक होती है पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, एक दोनों मेम्ब्रेन के बीच का स्पेस जिसे बोलते हैं साइनेप्टिक क्लेफ्ट। जब भी इलेक्ट्रिकल साइनेप्स में देखोगे तो आप देखोगे pre synaptic membrane and post synaptic membrane दोनों एक दूसरे के बहुत बहुत नजदीक, दैट इज एनसीईआरटी की लैंग्वेज में बोलूं तो pre synaptic membrane and post synaptic membrane एक क्लोज प्रोक्सिमिटी पे प्रेजेंट होती है, बहुत बहुत नजदीक होती है, बहुत बहुत नजदीक होती है। तो मैं कह दूं वहां पे स्पेस जो होता है वो नेग्लिजिबल होता है या नहीं होता, इसलिए मैंने बोला कि उनमें साइनेप्टिक क्लेफ्ट जो है ये वेरी स्मॉल होती है और एब्सेंट होती है। किसमें? In case of electrical synapse. कैसे बेटा? इलेक्ट्रिकल साइनेप्स में pre synaptic membrane and post synaptic membrane के बीच प्रेजेंट होता है गैप जंक्शन। क्या प्रेजेंट होता है? गैप जंक्शन, जिससे प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से इंफॉर्मेशन जो थी वो सीधी कहां चली जाती है? पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में। यहां पे किसी भी न्यूरोट्रांसमीटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो हुआ क्या कि एक्सोन में यहां से अपने पास आया था इलेक्ट्रिकल करंट, यहां से अपने पास आया था बेटा इलेक्ट्रिकल करंट। ये इलेक्ट्रिकल करंट जैसा एक्सोन से आया था वैसा ही अपने पास यहां से आगे चला गया। किसमें? पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में। कहां चला गया? पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में। हाँ कि ना? तो मैं ये कह दूं इलेक्ट्रिकल साइनेप्स वो था जिसमें न्यूरो का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। क्यों? क्योंकि pre synaptic membrane and post synaptic membrane एक दूसरे की क्लोज प्रोक्सिमिटी पे प्रेजेंट होती है, उनमें साइनेप्टिक क्लेफ्ट या तो बहुत थोड़ा होता है या क्या होता है, एब्सेंट। दोनों डायरेक्टली गैप जंक्शन के थ्रू कनेक्टेड होती है। तभी तो एनसीईआरटी लिखा कि इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के थ्रू इंपल्स का कंडक्शन होता है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होता है जैसा एक एक्सोन में इलेक्ट्रिकल करंट का ट्रांसमिशन होता है, उसी के सिमिलर होता है। इसमें न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व नहीं होता तो साइनेप्टिक डिले भी नहीं होती। लेकिन एक बड़ा प्यारा सा सवाल होता है कि सर इलेक्ट्रिकल साइनेप्स में इंफॉर्मेशन का कंडक्शन एक डायरेक्शन में होता है कि दोनों डायरेक्शन में? बेटा ध्यान रखना, इलेक्ट्रिकल इंपल्स में इंफॉर्मेशन जो है वो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन की तरफ भी जा सकती है, प्री साइनेप्टिक से पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन की तरफ भी जा सकती है, एंड पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन की तरफ भी आ सकती है, क्योंकि गैप जंक्शन में इंफॉर्मेशन इधर से इधर और इधर से इधर डायरेक्टली जा सकती है। तो बताओ इंफॉर्मेशन का कंडक्शन एक दिशा में कि दोनों दिशा में? आप कहोगे सर दोनों दिशा में, दोनों दिशा में। तो याद रखना इलेक्ट्रिकल साइनेप्स में इंफॉर्मेशन का कंडक्शन बाई डायरेक्शनल होता है, न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व नहीं होता, इसलिए साइनेप्टिक डिले नहीं होती। और ये इलेक्ट्रिकल साइनेप्स हमारे सिस्टम में रेयरली प्रेजेंट होते हैं, मतलब ना के बराबर चांस है मिलने के। चलो जी मैं आगे नेक्स्ट, दूसरा साइनेप्स जो कि मोस्ट कॉमन टाइप का साइनेप्स था वो था केमिकल साइनेप्स। बच्चे केमिकल साइनेप्स में तीन चीजें मिलती है। कौन सा? प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन जो कि एक्सोन की या मैं कह दूं साइनेप्टिक नोब की मेम्ब्रेन है। दूसरी पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन जो कि डेंड्राइट की मेम्ब्रेन है, और उन दोनों के बीच का space that is synaptic cleft, इन तीनों से मिलकर बनता है वो बनता है केमिकल साइनेप्स। उन तीनों से मिलकर क्या बनता है? केमिकल साइनेप्स। आपको बता दूं ये pre synaptic membrane synaptic knob की मेम्ब्रेन है, और साइनेप्टिक नोब में भरी हुई थी साइनेप्टिक वेसिकल, और उन साइनेप्टिक वेसिकल के अंदर भरे हुए थे न्यूरोट्रांसमीटर। तो जब भी पूछे कि बताओ ये जो साइनेप्टिक वेसिकल्स है, इन साइनेप्टिक वेसिकल्स में क्या प्रेजेंट है? न्यूरोट्रांसमीटर। न्यूरोट्रांसमीटर। अब बेटा ये न्यूरोट्रांसमीटर जो थे ये कुछ केमिकल सबस्टेंसेस थे जो इंफॉर्मेशन को एक न्यूरॉन से दूसरी न्यूरॉन में पास करने का काम कर रहे थे। और ये न्यूरोट्रांसमीटर दो टाइप के हैं, <clears throat> पहला एक्साइटेटरी एंड दूसरा इनहिबिटरी। <clears throat> पहला एक्साइटेटरी एंड दूसरा इनहिबिटरी। पूछेगा बताओ एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर, सबसे फेमस एग्जांपल है एसिटाइलकोलिन, जिसको आप शॉर्ट में लिखते हो एसीएच। वो पूछेगा इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर, हमने बोला सबसे फेमस एग्जांपल है गाबा।
Gamma amino butyric acid, that is GABA. चले तो न्यूरोट्रांसमीटर दो टाइप के होते हैं, एक्साइटेटरी जो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन को स्टिमुलेट कर दे, दैट इज उसमें उसको एक्साइटेड स्टेज में ले जाए या उसमें एक्शन पोटेंशियल डेवलप कर दे। दूसरा इनहिबिटरी जो कि इसको इनहिबिट कर दे ताकि इंपल्स का कंडक्शन आगे ना हो। चलो मैं आगे, बड़े ध्यान से देखना। अब सवाल था केमिकल साइनेप्स के थ्रू इंपल्स का ट्रांसमिशन कैसे होता है, बड़े ध्यान से देखना। हमने बोला कि मान लीजिए इस एक्सोन के थ्रू यहां मेरे पास आया इलेक्ट्रिकल करंट और इलेक्ट्रिकल सिग्नल, ये अपने पास आया इलेक्ट्रिकल करंट और इलेक्ट्रिकल सिग्नल आया। ये एक्सोन में जो ही एक्सोन टर्मिनल में पहुंचा, या मैं कहूं साइनेप्टिक नोब में पहुंचा, तुरंत के तुरंत यहां पे प्रेजेंट साइनेप्टिक नोब में प्रेजेंट ये कैल्शियम प्लस टू के वोल्टेज गेटेड चैनल जो थे ये हो गए बेटा ओपन। कैल्शियम के वोल्टेज गेटेड चैनल क्या हो गए? ओपन। जो ही कैल्शियम के चैनल ओपन हुए, ईसीएफ से कैल्शियम आयंस जो थे वो अंदर आने लगे। ईसीएफ से कैल्शियम आयंस जो थे वो क्या आने लगे? अंदर आने लगे। ये लीजिए, ईसीएफ से कैल्शियम आयन अंदर आने लगे। जो ही कैल्शियम आयन अंदर आए, इन कैल्शियम आयंस के इन्फ्लुएंस में ये जो साइनेप्टिक वेसिकल्स थी ये मूवमेंट करने लगी या आगे बढ़ने लगी। ये लीजिए, ये मेरे पास मूवमेंट करने लगी या आगे बढ़ने लगी। ये लीजिए, ये मूवमेंट करने लगी और ये जाके किससे फ्यूज हो गई? They fuse with pre synaptic membrane. Pre synaptic membrane से जाके फ्यूज हो गई। ये लीजिए, हमने बोला ये प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से जाके फ्यूज हो गई। ये लीजिए, हमने बोला ये प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से जाके फ्यूज हो गई। जब प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से जाके फ्यूज हुई तो क्या काम किया इन्होंने? इनमें भरा हुआ जो न्यूरोट्रांसमीटर था, ये व्हाइट कलर का न्यूरोट्रांसमीटर था, इस न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर दिया किसमें? साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। ये लीजिए, व्हाइट कलर वाले न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर दिया। चले, हमने बोला ये व्हाइट कलर का न्यूरोट्रांसमीटर जो था ये रिलीज हो गया किसमें? ये रिलीज हो गया साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। हाँ कि ना? मान लो ये व्हाइट कलर का न्यूरोट्रांसमीटर जो रिलीज हुआ, मान लो ये अपने पास है ACH, that is acetylcholine है। इसको रिलीज कर दिया कहां? साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। और आपको पता है न्यूरोट्रांसमीटर के रिसेप्टर केवल किसके पास? पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के पास। किसके पास? पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के पास। ध्यान रखना, न्यूरोट्रांसमीटर के रिसेप्टर हमेशा पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के पास होंगे और न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हमेशा कहां से होगा? प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से रिलीज होगा। उल्टा काम कतई भी नहीं हो सकता। चले, तो हमने बोला ये न्यूरोट्रांसमीटर गया और पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट रिसेप्टर से बाइंड हुआ। जो ही ये इन रिसेप्टर से बाइंड हुआ, तुरंत के तुरंत पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से जो ही ये एसिटाइलकोलिन, ये कैसा न्यूरोट्रांसमीटर था? आप कहोगे सर एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर था। जो ही ये गया, तुरंत के तुरंत पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के चैनल्स खुले, लाइगेंड गेटेड चैनल्स खुले, बाहर से Na प्लस अंदर आए, Na प्लस अंदर आते ही पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन का हुआ डीपोलराइजेशन, मतलब यहां पे एक्साइटेड मेम्ब्रेन पोटेंशियल जनरेट हुआ। तो हमने बोला जुड़ा और जुड़ते ही क्या हुआ? Excited membrane potential is generated.
Excited membrane potential is generated. Next, अगर मान लो इन कैल्शियम प्लस के इन्फ्लुएंस में यहां पे, यहां पे न्यूरोट्रांसमीटर जो रिलीज होता वो मान लीजिए इनहिबिटरी टाइप का न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता। कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता? आप कहोगे सर इनहिबिटरी, मान लीजिए यहां पे गाबा रिलीज होता। कौन सा रिलीज होता? गाबा। तो ये गाबा जब पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे जाके जुड़ता, पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के रिसेप्टर से जाके जुड़ता, तो गाबा क्या था? इनहिबिटरी। इस बार फिर लाइगेंड गेटेड चैनल खुलते, लेकिन किसके खुलते? के प्लस के खुलते। तो के प्लस अंदर से क्या जाते? बाहर। अरे जब अंदर से बाहर के प्लस जाते तो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन का होता हाइपरपोलराइजेशन। मतलब यहां पे क्या डेवलप हुआ था? Excitatory membrane potential. तो यहां पे क्या डेवलप होता? यहां पे डेवलप होता आईपीएसपी, आईपीएसपी, यहां पे डेवलप होता आईपीएसपी। जबकि ऊपर क्या डेवलप हुआ था? मैं एनसीईआरटी बुक की लैंग्वेज में बोल के चलूं तो यहां पे डेवलप हुआ था EPSP, excitatory, excitatory post synaptic potential, EPSP, excitatory post synaptic potential, कि पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में जो पोटेंशियल डेवलप हुआ वो क्या था? एक्साइटेटरी। यहां पे डेवलप हुआ IPSP, that is inhibitory post synaptic membrane. मतलब यहां पे कैसा इज जनरेटेड, क्या जनरेटेड हुआ? इनहिबिटरी वाला। तभी तो एनसीईआरटी कहती है कि न्यूरोट्रांसमीटर जब पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के रिसेप्टर से बाइंड होता है तो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में इनहिबिटरी और एक्साइटेटरी पोटेंशियल जनरेट हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो डिपेंड करता है किस पे? न्यूरोट्रांसमीटर की नेचर पे। तो ध्यान रखना, हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में जो जनरली साइनेप्स है वो कौन से हैं? केमिकल साइनेप्स। और केमिकल साइनेप्स में हमेशा इंपल्स का कंडक्शन होता है। वो किधर होता है? वो इंपल्स का कंडक्शन हमेशा प्री साइनेप्टिक से पोस्ट साइनेप्टिक की तरफ होता है, मतलब एक ही दिशा में हो सकता है, इसलिए कंडक्शन को बोलते हैं यूनिडायरेक्शनल कंडक्शन। अपने पास केमिकल साइनेप्स में न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व होता है, इसलिए यहां पे साइनेप्टिक डिले भी होती है, इसलिए यहां पे साइनेप्टिक डिले भी होती है। चले यहां पे जाके केमिकल साइनेप्स वाला पोर्शन खलास, अपन थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं सेंट्रल neural सिस्टम में। बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम के कितने पार्ट? दो पार्ट, एक ब्रेन एंड दूसरा स्पाइनल कॉर्ड। हमारी एनसीईआरटी माता ने स्पाइनल कॉर्ड के बारे में कोई बहुत भारी बात नहीं कर रखी, उसने मेन जो बात कर रखी वो किसके बारे में बात कर रखी? ब्रेन के बारे में। आपको पता है हमारा जो ये ब्रेन है, ये हमारी ये मुंडी थी, खोपड़ी, इसमें प्रेजेंट, स्कल में प्रेजेंट है क्रेनियम बॉक्स, और उस क्रेनियम बॉक्स के अंदर प्रेजेंट है हमारा ब्रेन। एग्जैक्टली में क्रेनियम बॉक्स को हटाया और ब्रेन को बाहर निकाला तो देखा कि ब्रेन के चारों तरफ तीन प्रोटेक्टिव कवरिंग है, जिसे अपन बोलते हैं क्रेनियल मेनिंजेस। क्या बोलते हैं? क्रेनियल मेनिंजेस। कितनी प्रोटेक्टिव कवरिंग है? तीन। सबसे बाहर वाली को बोलते हैं ड्यूरामेटर, मिडिल वाली को बोलते हैं एरेक्नोइड, और सबसे अंदर वाली को बोलते हैं पायामेटर। ये पायामेटर जो थी ये हाईली वेस्कुलर है, मतलब इसमें ब्लड वेसल्स का नेटवर्क क्या है? प्रेजेंट है। एंड ये वो थी जो ब्रेन की वॉल से कनेक्टेड है, जो ब्रेन की वॉल से कनेक्टेड है। चले हमने क्या काम किया, इन तीनों कवरिंग को हटाया और फिर ब्रेन को देखा। तो देखा कवरिंग को हटाने के बाद, मेनिंजेस को हटाने के बाद ब्रेन कितने पार्ट में डिवाइडेड, तीन पार्ट में। सबसे पहला फोर ब्रेन, दूसरा मिड ब्रेन और तीसरा हाइंड ब्रेन। ये ब्रेन के कितने पार्ट थे, तीन पार्ट थे। चलो भाई साहब वन बाय वन करके बात करते हैं। हमने बोला ब्रेन का सबसे पहला पार्ट कौन सा था, आप कहोगे सर फोर ब्रेन था। बच्चे ब्रेन का सबसे पहला पार्ट अपने पास था फोर ब्रेन था। इस फोर ब्रेन में दो चीजें इंक्लूडेड थी, कौन कौन सी, एक था सेरेब्रम एंड दूसरा था डाइएनसेफेलॉन। एक मेरे पास था सेरेब्रम एंड दूसरा कौन सा है, डाइएनसेफेलॉन। दूसरा है डाइएनसेफेलॉन। आपको बता दूं ये डाइएनसेफेलॉन के एनसीईआरटी ने दो पार्ट के बारे में बात किया है। एक मेरे पास है थैलेमस और दूसरा मेरे पास है हाइपोथैलेमस। दूसरा मेरे पास है हाइपोथैलेमस। चलिए सबसे पहले फोर ब्रेन के सबसे पहले वाले पार्ट के बारे में बात करता हूं, जिसको अपने बोला है सेरिब्रम। बड़े ध्यान से देखना बच्चे, सेरेब्रम हमारे ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट है। जब भी पूछे largest part of brain, exactly में ब्रेन का अबाउट टू बाई थर्ड पार्ट कौन सा है, सेरेब्रम वाला पार्ट है। कौन सा पार्ट है, सेरेब्रम वाला पार्ट। अब इस सेरेब्रम का फॉर्मेशन दो सेरेब्रल हेमिस्फीयर से होता है, ये राइट वाला सेरेब्रल हेमिस्फीयर, ये लेफ्ट वाला सेरेब्रल हेमिस्फीयर। हमने देखा इन दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर को ऊपर से देखे तो डोर्सल सरफेस पर हमें एक खांच दिखाई दी, एक गड्ढा दिखाई दिया। उस खांच को और गड्ढे को बोल दिया मेडियन क्लेफ्ट। तो मैं ये कह दूं कि दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर की डोर्सल सरफेस पर एक लॉन्गिट्यूडनल, एक लॉन्गिट्यूडनल फिशर और गड्ढा प्रेजेंट होता है, जिसे क्या बोलते हैं, मेडियन फिशर। और हमने क्या देखा कि ये जो मेरे पास स्ट्रक्चर थी जिसको मैंने बोला कॉर्पस कैलोसम, इस कॉर्पस कैलोसम के through right and left cerebral hemisphere दोनों एक दूसरे से जुड़े होते हैं। आपको बता दूं कि ये कॉर्पस कैलोसम केवल और केवल higher mammals that is eutherian mammals में मिलता है, बाकी किसी में भी नहीं मिलता। लेकिन ये दोनों के दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर है, ये एकदम आइडेंटिकल है, एकदम क्या है, आइडेंटिकल। आप देख रहे होंगे ये सेरेब्रल हेमिस्फीयर जो था इनमें यहां पे प्रेजेंट होते गाइराई एंड सल्काई। इसका मतलब ये हुआ मेरे दोस्त कि सेरेब्रम वाला जो पार्ट था वो एक कॉन्वुलेटेड पार्ट है, कॉन्वुलेटेड पार्ट है क्योंकि उसमें क्या प्रेजेंट है, गाइराई एंड सल्काई। और जितने ज्यादा गाइराई एंड सल्काई प्रेजेंट होंगे ब्रेन का सरफेस एरिया उतना क्या होगा, ज्यादा, मतलब न्यूरॉन को एडिशनल स्पेस उतना ही क्या मिलेगा, ज्यादा। और जितना ज्यादा न्यूरॉन को एडिशनल स्पेस मिलेगा, याद रखना कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन क्या होगा, उतना ज्यादा, मतलब हमारा आईक्यू जो होगा वो उतना क्या होगा, ज्यादा होगा। चले हमने क्या काम किया, हमने कहा कि सर ये दोनों के दोनों left and right cerebral hemisphere है, ये दोनों के दोनों हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है। हमने कहा बिल्कुल।
तो हमने एक सेरेब्रल हेमिस्फीयर को निकाला और बाहर निकाल के चेक करके देखा। जब एक सेरेब्रल हेमिस्फीयर को निकाला और चेक करके देखा तो उस सेरेब्रल हेमिस्फीयर को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया। एक तो बाहर की साइड वाला पार्ट जिसको बोल दिया सेरेब्रल कोर्टेक्स। सेरेब्रल कोर्टेक्स बाहर वाला पार्ट था, जबकि एक अंदर वाला part that is inner part, उसको बोल दिया सेरेब्रल मेडुला। क्या बोल दिया? Cerebral medulla. तो हमने देखा सेरेब्रल कोर्टेक्स जो है वो आउटर लार्ज पार्ट है, जबकि सेरेब्रल मेडुला जो है वो इनर स्मॉल पार्ट है। हमने क्या देखा, सेरेब्रल कोर्टेक्स का कलर क्या है? ग्रे कलर। कैसा कलर है? Grey colour. और बेटा ग्रे कलर जो होता है वो ग्रे कलर होता है, वो होता है निसल ग्रेन्यूल्स का। और निसल ग्रेन्यूल्स कहां होते हैं? या तो न्यूरॉन के साइटोन में या फिर न्यूरॉन के डेंड्राइट में। तो इसका मतलब यह हुआ कि सेरेब्रल कोर्टेक्स का अगर ग्रे कलर है तो इसका मतलब न्यूरॉन का साइटोन वाला पार्ट जो था जिसमें सबसे ज्यादा निसल ग्रेन्यूल थे, वो बहुत सारे साइटोन एग्जैक्टली में इस सेरेब्रल कोर्टेक्स में पड़े हैं। हाँ कि ना? नेक्स्ट, सेरेब्रल मेडुला जो था उसका कलर था व्हाइट। बच्चा व्हाइट कलर जो होता है वो होता है माइलिन शीथ का। किसका कलर होता है? माइलिन शीथ का। और माइलिन शीथ कहां पे होता है? केवल एक्सोन पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि न्यूरॉन के डेंड्राइट एंड साइटोन वाला पार्ट तो किसमें पड़ा है? सेरेब्रल कोर्टेक्स में पड़ा है। एंड उसका माइलिनेटेड एक्सोन जो था वो किसमें पड़ा हुआ है? वो पड़ा हुआ है मेडुला पार्ट में। कौन से पार्ट में पड़ा हुआ है? मेडुला पार्ट में। चले भैया अपना आगे। नेक्स्ट, हमने देखा ये कोर्टेक्स वाला जो पार्ट था, बाहर वाला पार्ट था, इसी में ही गायराई एंड सल्काई प्रेजेंट थे। मेडुला में कभी भी गायराई एंड सल्काई प्रेजेंट नहीं होते। चलो भैया मैं आगे। सवाल था सर ये कोर्टेक्स वाला पार्ट था, ये कोर्टेक्स कितने पार्ट में डिवाइडेड होता है? तो बेटा एनसीईआरटी माता ने भी दिया कि कोर्टेक्स तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है, एक सेंसरी एरिया, एक मोटर एरिया और एक एसोसिएशन एरिया। तो सेंसरी एरिया जो होता है वो सेंसरी इंपल्स का एनालिसिस करता है, मोटर एरिया जो होता है वो मोटर इंपल्स का एनालिसिस करता है, और एसोसिएशन एरिया जो होता है ये एक लार्ज एरिया है जो कि एसोसिएशन न्यूरॉन से बना है। किससे बना है? एसोसिएशन न्यूरॉन से बना है। ये ना तो सेंसरी और ना ही मोटर, ना तो सेंसरी और ना ही मोटर। तो सर इसका काम क्या था? बेटा इसका काम था मेमोरी का, इसका काम था कम्युनिकेशन का, और इसी का काम है inter sensory association. Inter sensory association का काम भी किसका? एसोसिएशन एरिया का था। बस एनसीईआरटी माता ने सेरेब्रल कोर्टेक्स में इतनी बात कही। अब हम बात करते हैं सेरेब्रल मेडुला। हमने बोला सेरेब्रल मेडुला क्या था? आप कहोगे इनर पार्ट था, स्मॉल पार्ट था, एंड इस पर, इस पर केवल माइलिनेटेड एक्सोन प्रेजेंट थे, इसलिए कैसा था? व्हाइट कलर का था। तो मैं कह दूं ये कैसे कलर का दिखाई देता? ग्रे कलर का, मतलब इसमें क्या प्रेजेंट है? Grey matter. ये कैसे कलर का दिखाई दिया? व्हाइट कलर का, मतलब इसमें क्या प्रेजेंट है? White matter. हमने क्या देखा, सेरेब्रल मेडुला और इनर पार्ट में प्रेजेंट है लिम्बिक सिस्टम। क्या प्रेजेंट है? Limbic system. दोस्तों ये लिम्बिक सिस्टम जो होता है इसका फॉर्मेशन जो होता है वो दो चीजों से होता है। एक तो मेडुला का छोटा सा part that is small inner part, and दूसरा उस इनर पार्ट में deeply situated structures like amygdala, हिप्पोकैम्पस, ये सारी सारी स्ट्रक्चर मिलके किसका फॉर्मेशन करती है? लिम्बिक सिस्टम का। आपको बता दूं ये लिम्बिक सिस्टम जो था ये हाइपोथैलेमस के साथ मिलके हमारे emotional behaviour like anger, fear, fear, love, hate, sexual behaviour that is libido को, चले मेमोरी को, मोटिवेशन को, इन सबको कंट्रोल कौन करता है? लिम्बिक सिस्टम। लेकिन लिम्बिक सिस्टम हमेशा किसके साथ मिलके काम करता है? लिम्बिक सिस्टम हमेशा हाइपोथैलेमस के साथ मिलके काम करता है। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट अपन बात करते हैं ब्रेन के अगले पार्ट, अगले पार्ट के बारे में। हमने बोला था फोर ब्रेन का अगला जो पार्ट है मेरे पास वो अपने पास है डाइएनसेफेलॉन। और डाइएनसेफेलॉन के कितने पार्ट? दो पार्ट, एक को बोलता थैलेमस, दूसरे को बोला हाइपोथैलेमस। मैं आपको बता दूं ये थैलेमस जो है ये upper lateral wall of diencephalon है और इसी को बोलते हैं gate keeper of brain. Exactly में ये थैलेमस जो होता है ये thalamus is surrounded by surrounded by cerebrum. किससे घिरा होता है? सेरेब्रम से घिरा होता है। और एनसीईआरटी माता कहती है कि thalamus is major coordination centre for sensory and motor inputs. Major coordination centre for sensory and motor input, वो कौन सा था? थैलेमस। अगला पार्ट है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो है अपने पास, ये हमने बोला कहां पे प्रेजेंट होता है? ये प्रेजेंट होता है बेसल पार्ट ऑफ थैलेमस में, या मैं कहूं लोअर पार्ट ऑफ थैलेमस। वो क्या है? हाइपोथैलेमस। ये हाइपोथैलेमस जो होता है, ये हाइपोथैलेमस कई सारे काम करता है। जैसे हमारा हंगर सेंटर किसमें? हाइपोथैलेमस में। थ्रस्ट सेंटर किसमें? हाइपोथैलेमस में। ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम की एक्टिविटी को कंट्रोल कौन करता है? हाइपोथैलेमस। लिम्बिक सिस्टम के साथ मिलके इमोशनल एंड सेक्सुअल बिहेवियर को कंट्रोल कौन करता है? हाइपोथैलेमस। एक एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम कौन करता है? हाइपोथैलेमस। एक बायोलॉजिकल क्लॉक की तरह काम कौन करता है, जो कि हमारे 24 आवर्स की रिदम को, सर्केडियन साइकिल को कंट्रोल कौन करता है? हम कहेंगे हाइपोथैलेमस। हमारा सैटाइटी सेंटर, सैचुरेशन सेंटर, जिसमें यह पता चले कि खाना खाए तो पेट भर गया, अब और नहीं खाना, पानी पिए तो प्यास बुझ गई और नहीं पीना, दैट इज सैचुरेशन सेंटर। वो किसमें है? हाइपोथैलेमस में। अरे बॉडी के टेम्परेचर के रेगुलेशन का सेंटर किसमें? हाइपोथैलेमस में। ऑस्मोलरिटी सेंटर कहां पे? हाइपोथैलेमस में। तो ये सारे सारे सेंटर किसमें? हाइपोथैलेमस में। यहां पे जाके फोर ब्रेन कंप्लीट। हम बढ़ते हैं मिड ब्रेन की तरफ। <clears throat> हम बढ़ते हैं दोस्त मिड ब्रेन की तरफ। अब देखिएगा, हमने बोला ये ऊपर वाला जो अपने पास दिखाई दे रहा है, ये मान लीजिए राइट सेरेब्रल हेमिस्फीयर, ये मेरे पास लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फीयर।
ये मेरे पास है डाइनसिफेलोन का थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस, ये येलो वाला मेरे पास है, ये है मिड ब्रेन। सबसे पहला सवाल, मिड ब्रेन कहां पर लोकेटेड होता है? तो मैं कह दूं मिड ब्रेन जो होता है वो थैलेमस और hypothalamus and pons part of hind brain के बीच लोकेटेड होता है। हाइंड ब्रेन के कितने पार्ट? तीन part, pons, medulla oblongata and cerebellum. इन तो हमने बोला पोन्स एंड थैलेमस के बीच, या मैं कह दूं हाइपोथैलेमस एंड पोन्स के बीच लोकेटेड होता है कौन सा? मिड ब्रेन। अब यहां पे देखें तो ये मिड ब्रेन की डोर्सल सरफेस, ये मिड ब्रेन की वेंट्रल सरफेस। हमने क्या देखा, मिड ब्रेन की डोर्सल सरफेस पर चार चार राउंडेड चार राउंडेड स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है। वो चार राउंडेड स्ट्रक्चर में दो ऊपर वाली जिन्हें बोलते हैं दो सुपीरियर कोलिकुलाई एंड दो नीचे वाली जिसे बोलते हैं दो इंफीरियर कोलिकुलाई। तो टोटल कितनी राउंडेड स्ट्रक्चर? चार राउंडेड स्ट्रक्चर होती है और इन चारों को मिला के बोलते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। आपको बता दूं ऊपर वाली दो राउंडेड स्ट्रक्चर है वो विजन से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? Related to vision, related to vision. जबकि नीचे वाली जो स्ट्रक्चर जो थी वो दोनों की दोनों किससे रिलेटेड है? हमने बोला रिलेटेड टू हियरिंग। ये दोनों की दोनों हियरिंग से रिलेटेड है। तो जब भी पूछे कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना कहां पे, आप कहोगे डोर्सल सरफेस पे। चले, ventral surface of mid brain जो होता है उस पे प्रेजेंट होता है one pair myelinated nerve fibre, one pair myelinated nerve fibre जिसको बोलते हैं सेरेब्रल पेडंकल, इन्हीं को बोलते हैं क्रूरा सेरेब्राई। ये एग्जैक्टली में ये एग्जैक्टली में क्या काम करते हैं? ये सेरेब्रम को सेरिबेलम से जोड़ने का काम करते हैं, सेरेब्रम को सेरिबेलम से जोड़ने का काम करते हैं। साथ साथ हमने क्या देखा कि मिडिल ईयर के सेंट्रल पार्ट में एक बहुत फाइन ट्यूब्यूल प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं सेरेब्रल एक्विडक्ट। सेरेब्रल एक्विडक्ट, इस सेरेब्रल एक्विडक्ट से होके गुजरता है, वो गुजरता है CSF, that is cerebro spinal fluid. इस सेरेब्रल एक्विडक्ट को ही बोलते हैं, इस सेरेब्रल एक्विडक्ट को ही बोलते हैं, वो बोलते हैं अपन आइटर, इसी को बोलते हैं एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियन। वो सब किसके काम है, नाम है? सेरेब्रल एक्विडक्ट के नाम है। नेक्स्ट, हाइंड ब्रेन को बात करके चले तो हाइंड ब्रेन के तीन पार्ट है। एक पार्ट है पोन्स, दूसरा पार्ट है सेरिबेलम एंड तीसरा पार्ट है मेडुला ओब्लंगेटा। बेटा पोन्स वाला जो पार्ट है, पोन्स वाला पार्ट है, इसमें नर्व फाइबर्स के नेटवर्क प्रेजेंट है। अपने देखा एक है लॉन्गिट्यूडनल नर्व फाइबर का नेटवर्क, एक है ट्रांसवर्स नर्व फाइबर का नेटवर्क। लॉन्गिट्यूडनल नर्व फाइबर जो है ये क्या काम करते हैं? ये सेरिब्रम को मेडुला ओब्लंगेटा से कनेक्ट करते हैं। एंड ट्रांसवर्स नर्व फाइबर ये क्या काम करते हैं? ये पोन्स को सेरिबेलम से कनेक्ट करने का काम करते हैं। चले नेक्स्ट, अगला जो पार्ट है वो है सेरिबेलम। आपको बता दूं सेरिबेलम जो है ये हाइंड ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट है, हाइंड ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट है एंड ब्रेन का दूसरा सबसे बड़ा पार्ट है। ब्रेन का सबसे बड़ा सेरिब्रम और उसके बाद दूसरा कौन सा आता है? सेरिबेलम। सेरिबेलम जो होता है ये मेनली बॉडी को बैलेंस करने से रिलेटेड है। बॉडी को बैलेंस करने से रिलेटेड कौन है?
सेरिबेलम। और इसमें भी सेरिब्रम की तरह गायराई एंड सल्काई प्रेजेंट है, मतलब इसमें भी क्या है, कॉन्वुलेटेड सरफेस है जो न्यूरॉन को एडिशनल स्पेस क्या करती है, प्रोवाइड करती है। हाइंड ब्रेन का लास्ट पार्ट जो होता है वो होता है मेडुला ओब्लंगेटा। वो क्या होता है, मेडुला ओब्लंगेटा। मेडुला ओब्लंगेटा जो है ये हाइंड ब्रेन का बिल्कुल पोस्टीरियर पार्ट है, which is directly connected to spinal cord. और ये हमारी बॉडी की इनवॉलेंट्री एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। इसमें कई सारे सेंटर होते हैं, जैसे रेस्पिरेटरी सेंटर यहीं पे होता है, कार्डियक सेंटर यहीं पे होता है, वोमिट सेंटर यहीं पे होता है, गैस्ट्रिक जूसेस का सिक्रेशन करवाने वाला सेंटर जो होता है वो भी यहीं पे होता है। चलूं मैं आगे, यस हाँ। अब यहां पे देखिए, ये मेरे पास है वो कौन सा पार्ट है, ये मेरे पास मिड ब्रेन, ये मेरे पास पोन्स एंड ये मेरे पास मेडुला ओब्लंगेटा। ये तीनों के तीनों पार्ट एक ही एक्सिस पे प्रेजेंट है, एक ही एक्सिस पे प्रेजेंट है, इसलिए इन्हें बोलते हैं ब्रेन स्टेम। क्या बोलते हैं, ब्रेन स्टेम। तो जब भी पूछे कि ब्रेन स्टेम किससे बना, तो जब भी कोई बात करके चले ब्रेन स्टेम के बारे में, तो ध्यान रखना ब्रेन स्टेम में तीन चीजें हैं। पहला मिड ब्रेन, दूसरा पोन्स, प्लस तीसरा मेडुला ओब्लंगेटा। इन तीनों से मिलके क्या बनता है, इन तीनों से मिलके ही बनता है ब्रेन स्टेम। मतलब यह हुआ बेटा कि हाइंड ब्रेन का सेरिबेलम वाला पार्ट ब्रेन स्टेम के फॉर्मेशन में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देता। चलें जी आगे, यहां पे अपना हाइंड ब्रेन हुआ कंप्लीट। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं एनसीईआरटी माता ने थोड़ी सी बात की है नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन के बारे में। तो ये नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन वो थी जिसको स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है? Spinal cord. लेकिन हमें पहले ये तो पता होना चाहिए कि रिफ्लेक्स एक्शन है क्या। बेटा किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलस को, किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलस को जब suddenly involuntary and unplanned response दिया जाता है और उस रेस्पॉन्स को कंट्रोल कौन करता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम, या तो ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड। तो इसे बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। क्या बोलते हैं? Reflex action. हम यहां बात कर रहे हैं नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन की, और इस नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करता है स्पाइनल कॉर्ड। कौन कंट्रोल करता है? Spinal cord. अब बड़े ध्यान से देखिएगा, ये स्पाइनल कॉर्ड जो होता है, इस स्पाइनल कॉर्ड में अंदर की तरफ तो भरा होता है ग्रे मैटर और बाहर की तरफ इसमें होता है व्हाइट मैटर। बाहर की तरफ क्या होता है? White matter. हमने बोला स्पाइनल कॉर्ड की ये वाला जो पार्ट है इसको बोल दिया डोर्सल रूट गैंग्लिया। अरे इस डोर्सल रूट गैंग्लिया में होती है स्यूडो यूनिपोलर न्यूरॉन। कौन सी न्यूरॉन दोस्तों? हमने बोला इसी में होती है स्यूडो यूनिपोलर न्यूरॉन। किसमें? डोर्सल रूट गैंग्लिया में, यहीं पे प्रेजेंट होती है स्यूडो यूनिपोलर न्यूरॉन। यहां पे अपन ने बात किया, ये pseudo unipolar neuron always sensory neuron है। कौन सी न्यूरॉन है? सेंसरी न्यूरॉन है, जिसका काम है पेरिफेरल ऑर्गन से स्टिमुलस को सीएनएस में लेके आना। जबकि ये वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट को अपन बोलते हैं बेटा, इसको बोल दिया डोर्सल रूट, इस वाले पार्ट को अपन बोलते हैं, वो बोलते हैं वेंट्रल रूट।
और इस वेंट्रल रूट में केवल और केवल मोटर न्यूरॉन प्रेजेंट होती है। कैसी न्यूरॉन प्रेजेंट होती है? केवल और केवल मोटर न्यूरॉन प्रेजेंट होती है। और ध्यान रखना, ये मोटर न्यूरॉन जो है ये अपने पास है मल्टीपोलर। ये मोटर न्यूरॉन कैसी है? ये मोटर न्यूरॉन अपने पास है, ये है मल्टीपोलर। वो कैसी थी? सेंसरी स्यूडो यूनिपोलर, जो कौन से में थी? डोर्सल रूट में थी। वेंट्रल रूट में कौन सी? मोटर, जो कैसी है? मल्टीपोलर। अब ध्यान रखना, हम बात कर रहे हैं नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन की। बच्चे ये जो रिफ्लेक्स एक्शन होती है, ये रिफ्लेक्स एक्शन हमने दो टाइप में डिवाइड कर ली। एक तो वो जिसको अपन बोलते हैं मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन, जिसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम में केवल और केवल एक साइनेप्स बनता है। एक होती है पॉलीसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन, जिसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एक से ज्यादा साइनेप्स बनता है, एक से ज्यादा साइनेप्स बनता है। यहां पे देखिए, आप यहां से देख पा रहे होंगे, ये ब्लू कलर की जो न्यूरॉन थी, ये ब्लू कलर की न्यूरॉन एक सेंसरी न्यूरॉन थी जो यहां से इंपल्स को लेके आई और यहां से जाके इस येलो कलर की न्यूरॉन के साथ साइनेप्स बनाया। येलो कलर वाली कौन सी थी? मोटर। तो यहां पे देखिए सेंसरी और मोटर के बीच साइनेप्स बना। साइनेप्स कितना बना? केवल एक साइनेप्स बना। केवल कितना साइनेप्स बना? एक। तो जब सेंसरी न्यूरॉन सीधा साइनेप्स मोटर के साथ बनाती है तो स्पाइनल कॉर्ड के अंदर कितना साइनेप्स बना? एक साइनेप्स बना, एक साइनेप्स बना। तो ऐसी रिफ्लेक्स एक्शन को बोलते हैं मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन। लेकिन दूसरे वाले पहलू को आप ध्यान से देखिएगा, हमने बोला ये नीले वाली सेंसरी न्यूरॉन इंपल्स लेके आई और इसने सबसे पहले इस ग्रीन वाली के पास यहां पे एक साइनेप्स बनाया, एक साइनेप्स यहां पे बनाया ग्रीन वाली के साथ। फिर इस ग्रीन वाली ने इस रेड वाली के साथ यहां पे दूसरा साइनेप्स बनाया, मतलब एक साइनेप्स यहां पे बना। तो मैंने कहा कि ब्लू वाली ने जब रेड वाली तक इंफॉर्मेशन पहुंचाई तो उसने दो साइनेप्स बनाए, एक बना इस ग्रीन वाली एंड ब्लू वाली के बीच, एक बना इस ग्रीन वाली एंड रेड वाली के बीच, तो साइनेप्स बने दो, मतलब एक से ज्यादा। तो ऐसी रिफ्लेक्स एक्शन जिसमें सीएनएस के अंदर या मैं कहूं स्पाइनल कॉर्ड के अंदर एक से ज्यादा साइनेप्स बने तो उसे बोलते हैं पॉलीसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन। इसका मतलब पॉलीसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन तभी बनेगी जब इंटर न्यूरॉन क्या हो, इन्वॉल्व। मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन में कभी भी इंटर न्यूरॉन पार्टिसिपेट नहीं करती। मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स एक्शन में हमेशा इंटरन्यूरॉन क्या होती है, एब्सेंट, जबकि पॉलीसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन में इंटरन्यूरॉन प्रेजेंट होती है। चले, तो ये नी जर्क रिफ्लेक्स एक्शन जो मेरे पास है, ध्यान रखना बेटा, it is example of monosynaptic reflex action. Knee jerk reflex action किसका एग्जांपल है? मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन का एग्जांपल है। मतलब इसमें केवल और केवल कितना साइनेप्स बनेगा? एक। इसका मतलब ये ब्लू वाली से इंपल्स आया सेंसरी और ये येलो वाली मोटर इंपल्स को लेके चली गई, तो ये वाला जो पोर्शन दिखाई दे रहा है आपको एग्जैक्टली में ये मोनोसाइनेप्टिक रिफ्लेक्स एक्शन का है।
चलूं मैं आगे, यहां तक की बात मेरे हिसाब से एकदम क्लियर होगी। चले अब अपन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं सेंसरी ऑर्गन्स के बारे में। चलो दोस्त देखते हैं सेंसरी ऑर्गन में सबसे पहले हम आपकी नाक तोड़ने वाले हैं, बड़े ध्यान से देखिए। नोज का क्या काम था? स्मेल के बारे में अवेयर कराना। हमने बोला किसी फ्लावर से कोई केमिकल मटेरियल निकला, वो केमिकल मटेरियल होता है वो होता है सॉलिड केमिकल। कैसा मटेरियल होता है? Solid chemical. हमने जो ही एयर को इनहेल्ड किया, सांस लिया, एयर के साथ साथ वो सॉलिड केमिकल आया, वो सॉलिड केमिकल आया और वो क्या काम किया कि हमारे यहां पे जो म्यूकस था, जो हमारी ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम जो थी, उस ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम जो थी वहां पे जो म्यूकस था उस म्यूकस से आके चिपक गया। धीरे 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 वो जो सॉलिड मटेरियल था वो उस म्यूकस में हुआ डिजोल्व। जो ही सॉलिड मटेरियल म्यूकस में डिजोल्व हुआ, ये जो ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर जो था, जो कि हमारी ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम में जो ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर था, इसने उस डिजोल्व्ड केमिकल की सेंस को डिटेक्ट किया, या मैं कहूं वो डिजोल्व्ड केमिकल जो था वो जाके जुड़ा किससे? ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर से। जो ही ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर ने इस डिजोल्व्ड केमिकल को डिटेक्ट किया, तुरंत के तुरंत इस एफिरेंट नर्व फाइबर में एक्शन पोटेंशियल डेवलप हो गया और ये इंफॉर्मेशन जो थी ये पहुंची ऑल्फैक्टरी बल्ब और ऑल्फैक्टरी लोब के पास। आपको बता दूं ये olfactory bulb and olfactory lobe जो होता है ये वन पेयर होता है, ये large and bean shaped structure है और इनका फॉर्मेशन होता है वो होता है लिम्बिक सिस्टम के एक्सटेंशन से। ये एनसीईआरटी ने क्लियर लिखा है। अरे हाँ कि ना, ये ऑल्फैक्टरी बल्ब में पहुंचा, ऑल्फैक्टरी बल्ब से इंफॉर्मेशन पहुंची ऑल्फैक्टरी सेंटर में और ऑल्फैक्टरी सेंटर ने उसको एनालिसिस किया, फिर हमें जाके स्मेल के बारे में पता चला। अब सवाल ये था, सर आप हमें बता दीजिए अगर कोई हमसे पूछे कि बताओ ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम कहां पे प्रेजेंट होती है, हम कहेंगे नोज में। वो पूछेगा बताओ ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम कितने टाइप की सेल से बनती है, हम कहेंगे तीन टाइप की सेल से। पूछेगा तीन टाइप की कौन सी? Supporting cell, olfactory receptor cell and basal cell, इन तीनों से मिलकर बनती है। चलूं मैं आगे, तो हमने ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम के बारे में बताया, ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम कैसे बनती है ये भी बताया, प्लस ऑल्फैक्शन की मैकेनिज्म भी बताई। आप एनसीईआरटी को पढ़ लेना ईच एंड एवरी लाइन को, ये बात क्लियर होगी। चले जी आगे, नेक्स्ट। अगली मेरे पास है टंग। हम जीभ के बारे में बात कर रहे हैं बेटा। जीभ की अपर सरफेस पे होते हैं पेपिला और पेपिला में होती है टेस्ट बड्स, और वो टेस्ट बड्स हमें किसके बारे में बताती है? फूड मेटल के टेस्ट के बारे में बताती है। एग्जैक्टली में टेस्ट बड्स में एक एपिथेलियम होती है जिसको बोलते हैं गैस्टेटरी एपिथेलियम। कौन सी एपिथेलियम? गैस्टेटरी एपिथेलियम। ये गैस्टेटरी एपिथेलियम भी ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम की तरह तीन टाइप की सेल से बनती है, supporting cells, gustatory receptor cells and basal cells. सवाल था सर हुआ क्या बेटा, जो ही कोई हमने फूड मेटेरियल खाया उस फूड मेटेरियल में थे सॉलिड केमिकल। क्या थे? Solid chemical. जो ही हमने उसको खाया वो फूड मटेरियल जो था वो गया और हमारी सलाइवा में जाके हो गया डिजोल्व। सलाइवा में क्या हो गया? डिजोल्व। उस डिजोल्व्ड केमिकल को डिटेक्ट करता है गैस्टेटरी रिसेप्टर। कौन डिटेक्ट करता है? गैस्टेटरी रिसेप्टर। याद करो ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर ने भी तो सॉलिड डिजोल्व्ड केमिकल को ही डिटेक्ट किया था, हाँ कि ना? और गैस्टेटरी रिसेप्टर भी किसको डिटेक्ट कर रहा है? सॉलिड डिजोल्व्ड केमिकल को। तो इसका मतलब gustatory and gustatory and olfactory receptors are sensitive for dissolved chemical, और मैं कहूं they can detect dissolved chemicals. ये एनसीईआरटी माता की लाइन है। चले, डिजोल्व केमिकल ने जो ही गैस्ट्रेटरी रिसेप्टर ने डिजोल्व्ड केमिकल को डिटेक्ट किया, तुरंत के तुरंत इस एफिरेंट नर्व फाइबर में क्या डेवलप हुआ? एक्शन पोटेंशियल, और वो इंपल्स पहुंचा गैस्ट्रेटरी सेंटर में। गैस्ट्रेटरी सेंटर ने उस इंपल्स का एनालिसिस किया, फिर हमें पता चला कि ये टेस्ट कैसा है। ध्यान रखना, जब भी हमें किसी टेस्ट के बारे में पता चलता है तो वो एक कॉम्प्लेक्स टेस्ट के बारे में पता चलता है जो कई सारे अलग अलग मटेरियल का एक रिजल्टेंट टेस्ट होता है। अब काम क्या था? काम यह था कि अगर किसी पर्सन के जुकाम हो गई तो उसे स्मेल के बारे में तो कम पता चलेगा ही, साथ में फूड मेटल को खाने में कोई टेस्ट भी नहीं आएगा। तो इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि गैस्टेशन एंड ओल्फैक्शन ये फंक्शनली सिमिलर है एंड एक दूसरे से क्या है? Inter related. Functionally similar है एंड एक दूसरे से क्या है? इंटर रिलेटेड। ये एनसीईआरटी माता की लाइन है। चले अब हम तीसरे ऑर्गन के बारे में बात करते हैं, और वो तीसरा ऑर्गन है तुम्हारे मस्त मस्त दो नैन जो दिल का चुरा लेते हैं चैन। बड़े ध्यान से देखिएगा बच्चे, आपको पता है ह्यूमन बीइंग में वन पेयर आईज होती है जो कि स्कल में, स्कल में ये जो अपने पास आई ऑर्बिट वाला पार्ट है, ये जो सॉकेट है जिसको बोलते हैं आई ऑर्बिट, इसके अंदर लोकेटेड होती है। अगर आप एक आई बॉल को देखोगे तो वो होता है नियरली स्फेरिकल। हमने आई बॉल को काटा और देखा तो आई बॉल की वॉल में टोटल तीन लेयर मिली। कितनी लेयर मिली? तीन लेयर। सबसे बाहर वाली लेयर को बोलते हैं फाइब्रस ट्यूनिक, जिसके दो पार्ट है। एक पार्ट को तो अपन बोलते हैं, वो बोलते हैं स्क्लेरा, एंड दूसरे पार्ट को बोलते हैं उसके को कॉर्निया। सबसे पहले सबसे बाहर वाली लेयर के स्क्लेरा। बेटा स्क्लेरा जो होता है वो फाइब्रस ट्यूनिक का posterior, posterior five by six part होता है, जो कि डेंस कनेक्टिव टिश्यू से बना होता है, और इसमें कोई भी ब्लड सप्लाई प्रेजेंट नहीं होती, कोई भी ब्लड सप्लाई प्रेजेंट नहीं होती। नेक्स्ट, ये कॉर्निया जो होता है, ये कॉर्निया जो होता है ये फाइब्रस ट्यूनिक का एंटीरियर वन बाई सिक्स पार्ट है, और ये भी डेंस कनेक्टिव टिश्यू का बना होता है, और इसमें भी कोई ब्लड सप्लाई प्रेजेंट नहीं होती। कॉर्निया जो है वो एक ट्रांसपेरेंट पार्ट है। कॉर्निया कैसा पार्ट है? ट्रांसपेरेंट पार्ट है। चलें, और ये कॉर्निया लगभग 70% लाइट का क्या करता है, लाइट का क्या करता है? रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन ही बोला, रिफ्रैक्शन कितना करता है? लगभग 70%। और NEET में सवाल पूछा जा चुका है कि कॉर्निया हाईली सेंसिटिव होता है। पूछोगे किसके लिए? मैं कहूंगा टच के लिए, टच के लिए, प्रेशर के लिए, पेन के लिए हाईली सेंसिटिव कौन है? कॉर्निया। लेकिन रेटिना हाईली सेंसिटिव है किसके लिए? लाइट के लिए। लाइट के लिए हाईली सेंसिटिव रेटिना टच के लिए, प्रेशर के लिए, पेन के लिए कौन? कॉर्निया। चले नेक्स्ट, दूसरी लेयर को बोलते हैं वैस्कुलर ट्यूनिक। वैस्कुलर ट्यूनिक के टोटल कितने पार्ट? तीन पार्ट। अपने पास choroid part, ciliary body part and iris part. आपको बता दूं वैस्कुलर ट्यूनिक जो है वो नाम ही वैस्कुलर इसलिए बोला क्योंकि उसमें ब्लड वेसल्स का नेटवर्क प्रेजेंट है, वो हाईली वैस्कुलर है एंड पिगमेंटेड पार्ट है, दैट इज कलरफुल पार्ट है। चले सबसे पहले हम बात करते हैं वैस्कुलर ट्यूनिक के सबसे पहले part, that is choroid part के बारे में। मैं कह दूं कोरोइड पार्ट जो होता है ये posterior, posterior two by third part है और इसकी मोटाई होती है बहुत कम, इसलिए एनसीईआरटी लिखती है posterior two by third thin part है। कौन सा पार्ट है? थिन पार्ट है। जब भी पूछे कोरोइड का कलर कैसा, आप कहोगे ब्लू कलर। एंटीरियर पार्ट पे जाके कोरोइड हो गया थिक, जिसको हमने बोल दिया सीलियरी बॉडी। तो जब भी पूछे सीलियरी बॉडी क्या है तो आप कहोगे anterior thick part of vascular tunic. और मैं कहूं कोरोइड का एंटीरियर थिक पार्ट है कौन सा? सीलियरी बॉडी। और ये सीलियरी बॉडी जो होती है ये एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है जिसमें मसल्स जो प्रेजेंट होती है उन्हें बोलते हैं सीलियरी मसल्स। क्या बोलते हैं? Ciliary muscles. इस सीलियरी बॉडी से कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आगे की तरफ निकला और उस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को क्या बोल दिया? आइरिस। ध्यान रखना आइरिस अपने पास है वो भी एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है और आइरिस में भी क्या प्रेजेंट होती है? मसल्स। एक बात और ध्यान रखना कि चाहे आइरिस हो, चाहे सीलियरी बॉडी हो, चाहे कोरोइड हो, तीनों के तीनों कैसे पार्ट है? कलरफुल। लेकिन बाहर से जो हमें कलरफुल पार्ट दिखाई पड़ता है वो कौन सा दिखाई पड़ता है? आइरिस। इसलिए एनसीईआरटी माता कहती है कि outer visible, outer visible coloured part of eye कौन सा? वो अपने पास है आइरिस। और हमारी आंखों में किसी की आंखों का कलर ब्लैक है, किसी का ब्राउन है, किसी का ब्लू है, तो आईज को स्पेसिफिक कलर कौन प्रोवाइड करता है? आइरिस। जैसा कलर आइरिस का वैसे ही हमारे आंखों का कलर होगा। चले हमने क्या देखा, इस आइरिस के सेंट्रल पार्ट में एक छोटा सा होल है, उस छोटे से होल को बोलते हैं प्यूपिल। क्या बोलते हैं? प्यूपिल। तो मैंने कहा कि लेंस के फ्रंट में एंड आइरिस के सेंट्रल पार्ट में क्या है? होल, जिसको क्या बोलते हैं? प्यूपिल। एग्जैक्टली में बाहर से आंखों में जो लाइट एंटर होती है वो कौन से पार्ट से होती है? प्यूपिल पार्ट से ही होती है। और इस प्यूपिल का साइज रेगुलेट कौन करता है? प्यूपिल का साइज रेगुलेट करता है आइरिस। क्यों? क्योंकि आइरिस एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है, तो size of pupil is regulated by muscles of iris. अगर डिम लाइट है तो प्यूपिल का साइज होगा बड़ा, और अगर फुल लाइट है, तेज लाइट है, तो उस तेज लाइट में प्यूपिल का साइज होगा छोटा। वो कौन रेगुलेट करेगा? वो आइरिस रेगुलेट करेगा। चलिए, हमारी आंख जो थी उस आंख में एक लेंस होता है। हमारा जो लेंस होता है वो होता है बाई कॉन्वेक्स, एंड ये लेंस होता है, ये होता है इलास्टिक एंड क्रिस्टलाइन लेंस होता है, इलास्टिक एंड क्रिस्टलाइन लेंस होता है। मैंने बताया था कॉर्निया लगभग सत्तर परसेंट लाइट का रिफ्लेक्शन करता है। ये लेंस जो होता है ये लगभग लगभग 25% लाइट का रिफ्रैक्शन करता है। ये जो लेंस जो होता है, जो हमने बोला कि अपने पास इलास्टिक होता है एंड क्रिस्टलाइन होता है, ये लेंस जो होता है ये भी ट्रांसपेरेंट होता है और इसमें भी ब्लड सर्कुलेशन प्रेजेंट नहीं होता। याद रखो लेंस जो होता है ये सस्पेंसरी लिगामेंट की हेल्प से सीलियरी बॉडी से जुड़ा होता है। किसकी हेल्प से? सस्पेंसरी लिगामेंट की हेल्प से। तो एक सवाल पूछेगा, बताओ लेंस को उसकी पोजीशन पे होल्ड कौन रखता है? तो आप कहोगे वो रखते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट, क्योंकि इन्हीं की हेल्प से लेंस किससे जुड़ा होता है? सीलियरी बॉडी से जुड़ा होता है। चलिए अपना आगे नेक्स्ट अपने पास पूछेगा तीसरा पार्ट। तीसरा पार्ट कौन सा था? रेटिना। रेटिना हाईली सेंसिटिव है। किसके लिए हाईली सेंसिटिव है? आप कहोगे लाइट के लिए हाईली सेंसिटिव है। अगर बेटा रेटिना वाले पार्ट का एक छोटा सा सेक्शन ले और उस छोटे से सेक्शन को देखें तो रेटिना में, रेटिना में अंदर से बाहर की तरफ चले तो तीन टाइप की सेल है। सबसे अंदर कौन सी? गैंग्लियोनिक सेल। उसके बाद कौन सी? आप कहोगे सर बाइपोलर सेल। उसके बाद कौन सी? Photo receptor cell. तो अब अगर पूछे कि रेटिना में कितनी लेयर्स ऑफ सेल प्रेजेंट है, आप कहोगे तीन। अंदर से बाहर की तरफ सबसे अंदर कौन सी? गैंग्लियोनिक, फिर कौन सी? बाइपोलर, फिर कौन सी? फोटोरिसेप्टर। अगर कोई कहे कि बाहर से अंदर की तरफ तो सबसे बाहर कौन सी? फोटोरिसेप्टर सेल, फिर कौन सी? बाइपोलर सेल, फिर कौन सी? गैंग्लियोनिक सेल। और गैंग्लियोनिक सेल का एक्सोन मिलके क्या बनाता है? ऑप्टिक नर्व। क्या बनाता है? Optic nerve. चले भैया, अब याद रखना ये फोटोरिसेप्टर सेल जो होती है ये दो टाइप की होती है, एक होती है रॉड्स और दूसरी जो होती है उसको अपन बोलते हैं बेटा कोन्स। ध्यान रखना ये फोटोरिसेप्टर सेल लाइट के लिए सेंसिटिव है क्योंकि इनमें लाइट के लिए सेंसिटिव प्रोटीन प्रेजेंट होती है जिसे बोलते हैं फोटो पिगमेंट। क्या बोलते हैं? Photo pigment. और रोड्स में जो फोटो पिगमेंट होता है उसे बोलते हैं रोडोप्सिन, उसे बोलते हैं रोडोप्सिन। एंड कोन्स में जो फोटो पिगमेंट होता है उसे बोलते हैं अपन आयोडोप्सिन। क्या बोलते हैं? आयोडोप्सिन। ध्यान रखना रोडोप्सिन जो मेरे पास है वो रोडोप्सिन जो मेरे पास है वो अपने पास पर्पल रेड कलर की प्रोटीन है जो कि एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है, जबकि अपने पास आयोडोप्सिन एक वॉयलेट कलर की प्रोटीन है। कैसी प्रोटीन है? वॉयलेट कलर, कलर की। रोड सेल जो होती है वो डिम लाइट में देखने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, जबकि कौन सा है वो तेज light that is bright light और मैं कहूं डे लाइट में देखने के लिए जिम्मेदार है। अरे जब भी रोड्स काम करेगी डिम लाइट में तो विजन होगा ब्लैक एंड व्हाइट, मतलब पूरी दुनिया कैसी दिखाई देगी? Black and white. जब भी पूछे कलरफुल दुनिया कौन दिखाता है तो कलरफुल दुनिया कौन दिखाती है? वो दिखाती है कोन्स। कोन्स क्या दिखाएगी? कलरफुल दुनिया दिखाएगी। चलूं मैं आगे। नेक्स्ट पूछेगा सर बाहर से अगर लाइट आए तो बताओ वो सबसे पहले कौन सी सेल पे गिरेगी? सबसे पहले गिरेगी गैंग्लियोनिक सेल पे, फिर गिरेगी बाइपोलर पे और सबसे लास्ट में जाएगी फोटो रिसेप्टर सेल पे। जो ही लाइट फोटो रिसेप्टर सेल पे जाएगी फोटो रिसेप्टर सेल में डेवलप होगा पोटेंशियल। क्या डेवलप होगा? पोटेंशियल।
तो अगर पूछे कि रेटिना पे लाइट की डायरेक्शन क्या है तो आप कहोगे गैंग्लियोनिक सेल से फोटोरिसेप्टर सेल की तरफ। जब भी पूछे बताओ पोटेंशियल की डायरेक्शन क्या है तो आप कहोगे फोटोरिसेप्टर सेल से गैंग्लियोनिक सेल की तरफ। अब सवाल था सर आपने बोला कि रोड्स एंड कोन्स जो थी उनमें प्रेजेंट होता है फोटोपिगमेंट, और वो फोटोपिगमेंट जो थे वो रोड्स में था रोडोप्सिन एंड कोन्स में था आयोडोप्सिन। अगर कहे कि एक फोटोपिगमेंट बना किससे होता है, बेटा एक फोटोपिगमेंट में दो चीजें हैं, एक तो ऑप्सिन होती है जो कि एक प्रोटीन पार्ट है, एक होता है रेटिनल जो कि नॉन प्रोटीन पार्ट है। आपको बता दूं ये रेटिनल जो है ये बना रेटिनोल से, और रेटिनोल अपन बोलते हैं वो बोलते हैं विटामिन ए को, तो हमने बोला रेटिनल सफिक्स लगा ए एल, that is aldehyde, तो इसको अपन बोलते हैं aldehyde of, aldehyde of vitamin A, aldehyde of vitamin A किसको बोलते हैं? रेटिनल को। एग्जैक्टली में जब फोटोरिसेप्टर सेल पे लाइट गिरती है तो उस लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है? रेटिनल। तभी फोटोरिसेप्टर सेल क्या होती है? एक्टिवेट। तभी फोटोरिसेप्टर सेल क्या होती है? एक्टिवेट। चलिए जी अपन आगे, यस यहां तक की बात क्लियर है। अब कहानी सुनाते हैं। यहां पे आप देखिए अपने पास ये एक चैम्बर है जिसको हमने बोला एक्वस चैम्बर, ये एक चैम्बर है जिसको बोला विट्रियस चैम्बर। अब देखो ये कॉर्निया और ये लेंस, कॉर्निया एंड लेंस के बीच के स्पेस को बोलते हैं aqueous chamber, and lens and retina के बीच के स्पेस को बोलते हैं विट्रियस चैम्बर। बीच के स्पेस को क्या बोलते हैं? Vitreous chamber. एक्वस चैम्बर में एक थिन वाटरी फ्लूइड भरा होता है जिसको बोलते हैं एक्वस ह्यूमर, जबकि विट्रियस चैम्बर में विट्रियस चैम्बर में एक जेली लाइक मटेरियल भरा होता है और उस जेली लाइक मटेरियल को बोलते हैं विट्रियस ह्यूमर। क्या बोलते हैं? Vitreous humour. ध्यान रखना, एक्वस ह्यूमर हो चाहे विट्रियस ह्यूमर हो, दोनों का सिक्रीशन सीलियरी बॉडी करती है, लेकिन एक्वस ह्यूमर का सिक्रीशन तो थ्रू आउट द लाइफ करती है, लेकिन विट्रियस ह्यूमर का सिक्रीशन केवल एम्ब्रियोनिक स्टेज में करती है। ये एक्वस ह्यूमर जो होता है ये लेंस एंड कॉर्निया को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, जबकि विट्रियस ह्यूमर जो होता है वो आई बॉल की शेप को मेंटेन रखने का काम करता है। चले रेटिना का अगले पार्ट। बच्चे रेटिना वाला जो पार्ट था उस रेटिना वाले पार्ट से रिलेटेड कुछ बातें हैं। इस रेटिना वाले पार्ट से रिलेटेड एक स्ट्रक्चर है जिसको हमने बोल दिया, एक पॉइंट है जिसको हमने बोल दिया, वो बोल दिया बेटा ब्लाइंड स्पॉट। जब भी पूछे कि बताओ रेटिना पे ब्लाइंड स्पॉट क्या था, मैं कह दूं रेटिना पे ब्लाइंड स्पॉट वो पॉइंट था जहां पे ऑप्टिक नर्व तो रेटिना से और आई बॉल से बाहर निकल रही थी। ऑप्टिक नर्व जो थी वो रेटिना से और आई बॉल से बाहर निकल रही थी, और रेटिनल ब्लड वेसल जो थी वो आईज के अंदर एंटर कर रही थी। उस पॉइंट को बोला ब्लाइंड स्पॉट। और इस ब्लाइंड स्पॉट्स पे रोड्स एंड कोन्स जो थी वो क्या होती है? एब्सेंट। रोड्स एंड कोन्स दोनों क्या होती है? एब्सेंट। अरे जब रोड्स एंड कोन्स ही नहीं है तो इमेज फॉर्मेशन भी नहीं होगा, तो याद रखना नो इमेज फॉर्मेशन।
यहां पे इमेज फॉर्मेशन भी नहीं होगा। लेकिन इस ब्लाइंड स्पॉट की थोड़ी सी लेटरल साइड पे एक येलो कलर का स्पेस प्रेजेंट होता है जिसे बोलते हैं येलो स्पॉट, या उसी को अपन बोलते हैं मैक्युला ल्यूटिया। ये येलो स्पॉट वो होता है जहां पे रोड्स एंड कोन्स क्या होती है, प्रेजेंट। रोड्स एंड कोन्स जो होती है वो क्या होती है, प्रेजेंट। अरे रोड्स कोन्स दोनों है, तो येलो स्पॉट वो पार्ट था जहां पे इमेज फॉर्मेशन होगा। मैंने बोला कि यहां पे क्या है, हमने बोला ये अपने पास है site of image formation. Image formation. हमने एक चीज और नोट की, येलो स्पॉट के बिल्कुल सेंटर में एक पिट था, एक गड्ढा था, उस गड्ढे को बोलते हैं फोविया। क्या बोलते हैं उस गड्ढे को? फोविया। तो जब भी पूछे, हमने बोला pit present at the central part of yellow spot, उसको क्या बोलते हैं? फोविया। और इस फोविया वाले पार्ट पर ओनली कोन्स प्रेजेंट होती है। ओनली क्या प्रेजेंट है यहां पे? हमने बोला इसमें ओनली कोन्स प्रेजेंट होती है। किस पे? फोविया वाले पार्ट पे। और कोन्स किसके लिए रेस्पॉन्सिबल? कलरफुल विजन के लिए। जितना कलरफुल विजन, इमेज उतना ही क्लियर। तो मैक्सिमम रिजोल्यूशन ऑफ इमेज कहां पे होती है? फोविया पे। तो हमने बोला यहां पे maximum resolution of image, image की मैक्सिमम रिजोल्यूशन कहां पे होती है? फोविया वाले पार्ट पे होती है। और वहां पे केवल और केवल डेंसली पैक्ड कोन्स प्रेजेंट होती है। रोड्स कंप्लीटली क्या होती है? एब्सेंट। कहां पे? फोविया वाले पार्ट पे। चले यहां पे जाके हम बात करके चले तो आईज की स्ट्रक्चर वाला पोर्शन क्या हुआ? कंप्लीट। सवाल था सर, अगर कोई आपसे पूछे कि आप ये बताइए कि आपने यहां बोला कि फोटो रिसेप्टर सेल जो है वो दो टाइप के, rods and cones, and cones किसके लिए रेस्पॉन्सिबल? कलरफुल विजन के लिए। अब बच्चे यहां पे रेटिना पे कोन्स जो होती है वो तीन टाइप की होती है, erythrolabe, cyanolabe and chlorolabe. Erythrolabe red colour की लाइट के लिए सेंसिटिव, मतलब उसमें केवल रेड कलर दिखाई देगा। अगर साइनोलैब के बारे में बात करें तो वो ब्लू कलर की लाइट के लिए सेंसिटिव, मतलब हमें केवल ब्लू कलर दिखाई देगा। अगर क्लोरोलैब के बारे में बात करके चले तो वो ग्रीन कलर की लाइट के लिए सेंसिटिव, केवल ग्रीन कलर दिखाई देगा। और हर तीनों की तीनों टाइप की कोन्स के पास तीन अलग अलग टाइप का फोटोपिगमेंट, दैट इज तीन अलग अलग टाइप का आयोडोप्सिन होता है। चले अब सवाल पूछेगा सर अगर तीनों की तीनों टाइप की कोन्स को हम इक्वली स्टिमुलेट करें तो हमें कैसा कलर दिखाई देगा? बेटा हमें वो चीज व्हाइट कलर की दिखाई देगी अगर तीनों की तीनों कोन्स को इक्वली स्टिमुलेट किया। अगर हम डिफरेंट कॉम्बिनेशन ऑफ स्टिमुलेशन दे तो बाकी के intermediate colour, orange colour, pink colour और जो बहुत सारे कलर तुम्हें पता है वो कलर आएंगे। अगर कहे कि हम किसी भी कोन को स्टिमुलेट ही ना करें, अगर किसी भी कोन को स्टिमुलेट नहीं किया तो वो चीज आपको ब्लैक कलर की दिखाई देगी। चलूं मैं आगे।
सवाल था सर विजन की मैकेनिज्म। हमने बोला किसी भी ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होके विजुअल लाइट जो थी वो आई की कॉर्निया पे गिरी, कॉर्निया ने उसका 70% रिफ्लेक्शन किया, फिर गई लेंस के पास, लेंस ने उसका 25% रिफ्लेक्शन किया, फिर गई विट्रियस ह्यूमर में, उसका लगभग 5% रिफ्लेक्शन हुआ, फिर जाके वो रेटिना पे फोकस हुई। जो ही वो रेटिना पे गई, सबसे पहले जाके गिरी गैंग्लियोनिक सेल पे, फिर बाइपोलर सेल पे, फिर गई फोटोरिसेप्टर सेल पे। जो ही फोटोरिसेप्टर सेल पे गई, फोटोरिसेप्टर सेल एक्टिवेट हुई। बोला सर कैसे एक्टिवेट हुई? फोटोरिसेप्टर सेल में था फोटो पिगमेंट, उस फोटो पिगमेंट के रेटिनल ने लाइट को एब्जॉर्ब किया और वो रेटिनल अलग हो गया। किससे? ऑप्सिन से। रेटिनल जो था वो किससे अलग हो गया? ऑप्सिन प्रोटीन से। जो ही रेटिनल डिसोसिएट हुआ किससे? ऑप्सिन से। ऑप्सिन की स्ट्रक्चर हुई चेंज और रेटिनल ऑप्सिन से अलग हुआ, ऑप्सिन की स्ट्रक्चर हुई चेंज, मतलब फोटो पिगमेंट टूट गया। जो ही फोटो में पिगमेंट टूटा, फोटो रिसेप्टर सेल्स की सेल मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी जो थी, उसकी सेल मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी जो थी वो परमिएबिलिटी क्या हुई? चेंज। जब परमिएबिलिटी चेंज हुई तो उसकी वजह से क्या हुआ? आयंस का एक्सचेंज हुआ होगा, और आयंस के एक्सचेंज की वजह से फोटोरिसेप्टर सेल्स जो थी उस फोटोरिसेप्टर सेल में एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हुआ। मैंने कहा एक न्यू पोटेंशियल डेवलप हुआ, एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हुआ, या एक न्यू पोटेंशियल डेवलप हुआ। वो न्यू पोटेंशियल जो था वो बाइपोलर न्यूरॉन से होता हुआ पहुंचा गैंग्लियोनिक न्यूरॉन में, और गैंग्लियोनिक न्यूरॉन में जाके उसने एक्शन पोटेंशियल डेवलप किया। तो बड़ा फेमस सवाल है कि सबसे पहले एक्शन पोटेंशियल किसमें डेवलप हुआ? आप कहोगे गैंग्लियोनिक न्यूरॉन में। आप कहोगे सर यहां पे भी तो पोटेंशियल डेवलप हो रहा है। बेटा यस, यहां पे एक नया पोटेंशियल डेवलप हुआ, लेकिन वो एक्शन पोटेंशियल नहीं था। एक्शन पोटेंशियल की वैल्यू प्लस थर्टी मिलीवोल्ट होनी चाहिए, यहां पे था उसकी वैल्यू प्लस थर्टी नहीं थी, इसलिए हमने उसे एक्शन पोटेंशियल नहीं बोला। तो जब भी बोले एक्शन पोटेंशियल सबसे पहले किसमें, आप कहोगे गैंग्लियोनिक न्यूरॉन में। वो गैंग्लियोनिक न्यूरॉन में एक्शन पोटेंशियल डेवलप हुआ, वो ऑप्टिक नर्व के थ्रू पहुंचा विजुअल सेंटर में, और विजुअल सेंटर जो था वो सेरेब्रल कॉर्टेक्स के ऑक्सीपिटल लोब में था। उसने जाके उसको एनालिसिस किया and previous memory and experience के बेसिस पे रिकॉग्नाइज किया, और तब पता चला कि सामने कौन खड़ा है या कौन खड़ी है या यह किस चीज का इमेज है। चले नेक्स्ट, अब बात करते हैं हम ईयर्स के बारे में। बच्चे हमें पता है कि हमारा ईयर जो है उस ईयर के दो काम है, एक तो है हियरिंग एंड दूसरा है बॉडी बैलेंसिंग। वो पूछेगा प्राइमरी फंक्शन और मेन फंक्शन क्या है, तो ईयर का मेन काम है बॉडी को बैलेंस करना। अब हमारा जो ईयर था उसकी स्ट्रक्चर को देखते हुए, एनाटॉमी को देखते हुए हमने ईयर को तीन पार्ट में डिवाइड किया। सबसे पहला आउटर ईयर, फिर मिडिल ईयर, फिर इनर ईयर। सबसे पहले आउटर ईयर, आउटर ईयर के कितने पार्ट? दो पार्ट। एक पार्ट को बोलते हैं ईयर पिन्ना और दूसरे को बोलते हैं ईयर कैनाल।
अगर ईयर पिन्ना को देखो, चाहे ईयर कैनाल या इसी को बोलते हो एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस या एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, अगर इन दोनों पार्ट को आप देखोगे तो इन दोनों के दोनों पार्ट पे वेरी फाइन हेयर्स भी प्रेजेंट होंगे एंड वैक्स सिक्रेटिंग ग्लैंड भी दोनों के दोनों पार्ट पे प्रेजेंट होगी। सवाल था सर अगर कोई ये पूछे ईयर पिन्ना क्या काम करता है, बेटा ईयर पिन्ना एनवायरनमेंट से साउंड वेव को कलेक्ट करता है और कलेक्ट करके उन साउंड वेव को किधर भेजता है, उनको भेजता है ईयर कैनाल में। और आप देख रहे हैं कि ये ईयर कैनाल जो है ये इनवर्ड डायरेक्शन में अंदर की तरफ जाती है और कहां तक जाती है, ये जाती है ईयर ड्रम जिसको बोलते हैं टिम्पेनिक मेम्ब्रेन तक। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो है वो एक्सटर्नल ईयर का पार्ट नहीं है। एक्सटर्नल ईयर के पार्ट केवल दो, एक तो अपने पास ईयर पिन्ना एंड दूसरा ईयर कैनाल। चले अपन आगे, नेक्स्ट हम बात करते हैं मिडिल ईयर के बारे में। बेटा मिडिल ईयर जो था उस मिडिल ईयर के तीन पार्ट थे, कौन कौन सा? एक तो ईयर ड्रम जिसको बोलते हैं टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, दूसरा था ईयर ओसिकल्स, दूसरा था ईयर ओसिकल्स एंड तीसरा था मेरे पास वो था यूस्टेकियन ट्यूब। दूसरा, तीसरा था मेरे पास यूस्टेकियन ट्यूब। सवाल था सर बताइए ढंग से, बेटा ढंग से बताते हैं, देखिएगा ये अपने पास ईयर ड्रम है, ये ईयर ड्रम एग्जैक्टली में कनेक्टिव टिश्यू से बना है। किससे बना है? कनेक्टिव टिश्यू से। उसके आउटर सरफेस पे स्किन की कवरिंग है एंड इनर सरफेस पे म्यूकस मेम्ब्रेन की कवरिंग है। इस पूरी की पूरी स्ट्रक्चर को क्या बोल दिया? Ear drum. ईयर ड्रम की अंदर वाली सरफेस फर्स्ट ईयर ओसिकल से मेलियस से जुड़ी हुई है। मेलियस जो है वो हिंज जॉइंट के थ्रू जुड़ी हुई है इंकस से। इंकस जो है वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के थ्रू जुड़ी हुई है। वो जुड़ी हुई है किससे? एस फोर स्टेपिस से। और आपको पता है स्टेपिस हमारे शरीर की सबसे छोटी बोन है जो कि कोक्लिया की, कोक्लिया की ओवल विंडो से जुड़ी होती है। किससे जुड़ी होती है? कोक्लिया की ओवल विंडो से जुड़ी होती है। ये तीनों की तीनों that is malleus, incus and stapes, ये तीनों की तीनों को हमने शॉर्ट में बोल दिया। ये क्या हो गई? मिस। और ये क्या अपने पास, इन्हीं को अपन बोलते हैं ईयर ओसिकल्स। बेटा ये ईयर ओसिकल्स है, ये आपस में चेन लाइक फैशन में जुड़ी हुई होती है और ये क्या काम करती है? ईयर ड्रम से साउंड वेव को कहां पहुंचाती है? इनर ईयर में पहुंचाती है और मैं कहूं कोक्लिया की ओवल विंडो तक लेके जाती है। तो एनसीईआरटी माता लिखती है कि ईयर ओसिकल्स क्या काम करती है, तो वो लिखती है ear ossicles increase efficiency of transmission of sound wave to inner ear, और मैं कह दूं टू कोक्लिया या मैं कह दूं to oval window of cochlea. चले भैया अपना आगे नेक्स्ट तीसरी बात, तीसरी अपने पास थी यूस्टेकियन ट्यूब। ये अपने पास, ये अपने पास, ये तो अपने पास हुआ मिडिल ईयर का दूसरा पार्ट, ये मिडिल ईयर का तीसरा पार्ट था। यूस्टेकियन ट्यूब क्या काम करती है? मिडिल ईयर को फेरिंग्स से कनेक्ट करने का काम करती है। कौन? यूस्टेकियन ट्यूब। और यूस्टेकियन ट्यूब मिडिल ईयर को फेरिंग्स से कनेक्ट करती है। सवाल था सर उससे क्या फायदा होगा? बेटा एग्जैक्टली में यूस्टेकियन ट्यूब का मेन काम है इस ईयर ड्रम के इधर और इधर, मतलब ईयर ड्रम के दोनों तरफ प्रेशर को इक्वलाइज करना ताकि ईयर ड्रम को फटने से बचाया जा सके। वो काम कौन करती है? यूस्टेकियन ट्यूब। अब सवाल था सर यहां पे आपने O W that is oval window, R W that is round window के बारे में बात करी। ये दोनों के दोनों कहां प्रेजेंट होती है? मैं कहूंगा कोक्लिया जो कि इनर ईयर का इनर ईयर का पार्ट है उसके बेसल पार्ट पे प्रेजेंट होती है। ये क्या है? Oval window and round window exactly में मेंबर मेम्ब्रेन से कवर्ड ओपनिंग है जो कि इस मिडिल ईयर को इंटरनल ईयर और इनर ईयर से कनेक्ट करने का काम करती है। चलिए तो हम बात करते हैं आपसे इनर ईयर के बारे में। बच्चे इनर ईयर के दो पार्ट थे, एक था बोनी लेबिरिंथ और दूसरा था मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ। बोनी लेबिरिंथ बोन का बना हुआ बाहर वाला पार्ट था और वो जो बोन थी उसके अंदर बहुत फाइन कैविटी थी, इसीलिए एनसीईआरटी माता कहती है कि it has series of channels, it has series of channels. और उन चैनल में क्या भरा हुआ था? लिक्विड मटेरियल, जिसको अपन बोलते हैं पेरीलिम्फ। और ये बोनी लेबिरिंथ के जो सीरीज ऑफ चैनल थे उसके अंदर अंदर वाला part that is membranous labyrinth located था, किसमें? चैनल्स ऑफ बोनी लेबिरिंथ में। और ये मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ भी अंदर से कैसा था? खोखला, और उसमें क्या भरा हुआ था? उसमें भरा हुआ था एंडोलिम्फ। तो इसका मतलब inner ear that is labyrinth जो था उस लेबिरिंथ में बाहर वाले पार्ट में पेरिलिम्फ भरा था, अंदर वाले पार्ट में एंडोलिम्फ भरा था। इसलिए एनसीईआरटी माता कहती है कि labyrinth is filled with fluid, filled with fluid. बोलो हाँ कि ना? अब ये अंदर वाला मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ है, इसके दो पार्ट है, एक है कोक्लिया जो कि कोइल्ड पार्ट है जो कि सुनने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, दूसरा वेस्टिबुलर एपरेटस। वेस्टिबुलर एपरेटस जो होता है ये कोक्लिया के ऊपर लोकेटेड होता है और ये बॉडी की बैलेंसिंग में हेल्प करता है। इस वेस्टिबुलर एपरेटस के दो पार्ट, एक है ओटोलिथ ऑर्गन एंड दूसरे है तीन होती है यहाँ पे सेमी सर्कुलर कैनाल। ओटोलिथ ऑर्गन में दो चीजें आती है, सेक्युलस जिसको बोलते हैं सेक्यूल एंड यूट्रिकुलस जिसको बोलते हैं यूट्रिकल। ये सेक्युलस एंड यूट्रिकुलस जो थे ये ये स्टैटिक इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडी के लिए रेस्पॉन्सिबल है, जबकि ये थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल जो होती है ये डायनेमिक इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडी के लिए रेस्पॉन्सिबल है। चलिए मैं डायग्राम के थ्रू आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। बेटा हमने बोला ये पर्पल कलर का ये मेरे पास बोनी लेबिरिंथ है, ये अंदर की साइड ये पूरा का पूरा कोइल्ड पार्ट क्या है? कोक्लिया। ये मेरे पास सेक्युलस, ये यूट्रिकुलस और ये तीन रही मेरे पास सेमी सर्कुलर कैनाल। चले सबसे पहले हम बात करते हैं, वो बात करते हैं वेस्टिबुलर एपरेटस के बारे में। बड़े ध्यान से देखना। हमने आपसे बोला कि वेस्टिबुलर एपरेटस जो है वो कोक्लिया के ऊपर लोकेटेड है, उसके कितने पार्ट थे? दो। एक पार्ट में तो था ओटोलिथ ऑर्गन जिनमें मेरे पास आता था sacculus and utriculus. Sacculus utriculus वाला मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ का पार्ट है, तो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ में क्या भरा था? एंडोलिम्फ। अरे हाँ कि ना? हमने बोला जब भी आप सैक्युलस और यूट्रिकुलस को देखोगे तो यूट्रिकुलस वाला पार्ट बड़ा और सैक्युलस वाला पार्ट छोटा। यूट्रिकुलस से तीन कैनाल्स निकलती है, तीन कैनाल्स निकलती है जो निकलती भी यूट्रिकुलस से है और वापस आके भी किसमें खुलती है? यूट्रिकुलस में ही खुलती है। और इन तीन कैनाल्स को बोलते हैं three semi circular canal, that is anterior semi circular canal, posterior semi circular canal, transverse और हॉरिजॉन्टल सेमी सर्कुलर कैनाल। आपको बता दूं ये तीनों सेमी सर्कुलर कैनाल को अगर देखोगे तो ये एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पे, या एनसीईआरटी की लैंग्वेज में बोलूं राइट एंगल पे लोकेटेड है। कहां लोकेटेड है भैया? राइट एंगल पे लोकेटेड है। ठीक है जी। हमने क्या देखा कि ये सेमी सर्कुलर कैनाल जब वापस आके वापस आके यूट्रिकल में खुल रही है तो उनके जो नीचे वाला पार्ट था, जो बेसल पार्ट था, वो थोड़ा फूला हुआ पार्ट था, तो वो जो बेसल स्वेलन पार्ट था उस बेसल स्वेलन पार्ट को बोलते हैं एम्पुला। हमने क्या देखा यार, ये एम्पुला वाला जो पार्ट था इसमें एक सेंसरी रिज प्रेजेंट है, एक प्रोजेक्शन प्रेजेंट है जो कि सेंसरी है। क्यों? क्योंकि उसमें सेंसरी हेयर सेल प्रेजेंट होती है और उस सेंसरी रिज को हमने बोला क्रिस्टा एम्पुलरिस। इस क्रिस्टा एम्पुलरिस में क्या प्रेजेंट है? हमने बोला इसमें सेंसरी हेयर सेल्स जो है वो हेयर सेल्स प्रेजेंट है। हेयर सेल्स क्या है बेटा इसमें? सेंसरी हेयर सेल प्रेजेंट है। एग्जैक्टली में सेमी सर्कुलर कैनाल के एम्पुला पार्ट में प्रेजेंट ये क्रिस्टा एम्पुलरिस ही वो मेन साइट था जो कि बॉडी के डायनेमिक इक्विलिब्रियम के लिए रेस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट हमने देखा sacculus and utriculus. Sacculus and utriculus में भी एक प्रोजेक्शन प्रेजेंट था, that is sensory ridge present था, जो एक तो सैक्युलस में था और एक यूट्रिकुलस में, उसको हमने बोला मैक्यूला। और इस मैक्यूला में भी हेयर सेल्स जो है वो हेयर सेल्स क्या है बेटा? हमने बोला इसमें भी हेयर सेल्स जो है वो हेयर सेल्स होती है, वो प्रेजेंट होती है। हेयर सेल्स क्या होती है? प्रेजेंट होती है। और ये मैक्यूला जो था, ये मैक्यूला ओटोलिथ ऑर्गन में प्रेजेंट वो मेन साइट थी जो कि स्टैटिक इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडी के लिए क्या है, रेस्पॉन्सिबल है। चले भैया नेक्स्ट, हमने बोला कि यहां पे हमने बात कर ली वो वेस्टिबुलर एपरेटस के बारे में बात कर ली। अब हम कोइल्ड पार्ट के बारे में बात करते हैं, कोक्लिया के बारे में। बच्चे कोक्लिया एक कोइल्ड पार्ट है जो कि हियरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। हमने बोला कोक्लिया का ये वाला पार्ट तो है बेस और कोक्लिया का ये वाला पार्ट है अपेक्स। कोक्लिया के बेसल पार्ट पे दो ओपनिंग प्रेजेंट होती है, एक होती है ओवल विंडो और एक होती है राउंड विंडो। एक होती है ओवल विंडो और एक होती है राउंड विंडो। चले, ये कोक्लिया, ये दैट इज मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ का ये पार्ट जो व्हाइट वाला दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं SM, that is scala media, या इसी को बोलते हैं कोक्लियर कैनाल, जिसके अंदर क्या भरा हुआ है? एंडोलिम्फ। क्या भरा हुआ है? एंडोलिम्फ। ये बाहर वाला पार्ट है, ये मेरे पास है बोनी लेबिरिंथ। हमने क्या देखा कि इस स्केला मीडिया के ऊपर वाली इस मेम्ब्रेन को बोलते हैं RM, that is Reissner's membrane. इस नीचे वाली मेम्ब्रेन को बोलते हैं BM, that is basilar membrane. तो हमने कहा कि कोक्लिया वाला जो पार्ट है ये कितनी मेम्ब्रेन से बना है? हमने बोला दो मेम्ब्रेन से बना है, एक रिसनर्स मेम्ब्रेन से बना है और एक बेसिलर मेम्ब्रेन से बना है। और ये दोनों के दोनों मेम्ब्रेन मिलके बोनी लेबिरिंथ के पेरिलिम्फ को दो चैम्बर में डिवाइड कर रही है। कितने चैम्बर में डिवाइड कर रही है? दो चैम्बर में। ऊपर वाले चैम्बर को बोला है इस SV, that is scala vestibuli, जिसमें क्या भरा हुआ है? पेरिलिम्फ। और नीचे वाला चैम्बर जो था उसको बोला स्केला टिम्पेनाई, और इसमें भी क्या भरा हुआ है? पेरिलिम्फ। क्या भरा हुआ है?
पेरिलिम्फ। तो ध्यान रखना, जब भी पूछे वो पूछे कि बताओ oval window and round window कहां प्रेजेंट है, आप कहोगे कोक्लिया के basal part, that is base पर प्रेजेंट है। वो कहेगा बताओ स्केला वेस्टिबुलाई कौन सी विंडो पे जाके एंड होता है, तो आप कहोगे ओवल विंडो पे। वो पूछेगा स्केला टिम्पेनाई कौन सी विंडो पे जाके टर्मिनेट हो रहा है, तो आप कहोगे राउंड विंडो पे जाके टर्मिनेट होता है। चले भैया, इतनी सी बात आपको याद रखनी है। वो पूछेगा वेस्टिबुलर एपरेटस जो है वो बताओ कोक्लिया के ऊपर के नीचे, तो आप कहोगे कोक्लिया के ऊपर, अबव द कोक्लिया लोकेटेड है। चले, हमने कोक्लिया का एक छोटा सा सेक्शन लिया और उसमें अपन बात करते हैं हियरिंग की मैकेनिज्म के बारे में। बड़े ध्यान से देखना। हमने बोला ये मेरे पास ओवल विंडो, ये स्केला वेस्टिबुलाई जिसमें भरा हुआ है पेरिलिम्फ, ये मेरे पास राउंड विंडो, ये स्केला टिम्पेनाई जिसमें भरा हुआ है पेरिलिम्फ। हमने बोला ये स्केला वेस्टिबुलाई एंड टिम्पेनाई दोनों के दोनों इस ओपनिंग के थ्रू, दैट इज इस फाइन अपर्चर जिसको बोलते हैं हेलिकोट्रेमा, इसके थ्रू आपस में जुड़े हुए हुए हैं। बीच वाले पार्ट को बोलते हैं स्केला मीडिया जिसमें क्या भरा हुआ है, एंडोलिम्फ। क्या भरा हुआ है, एंडोलिम्फ। हमने क्या देखा, इस एंडोलिम्फ वाले पार्ट में ही आपको एक बहुत पतली सी मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है जिसको बोला है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। एनसीईआरटी लिखती है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन क्या है, एनसीईआरटी लिखती है thin and elastic membrane. Thin and elastic membrane है। कौन सी मेम्ब्रेन? Tectorial membrane. अब देखिए नीचे वाली ये मेम्ब्रेन कौन सी है? Basilar membrane. ये ऊपर वाली ये मेम्ब्रेन कौन सी है? रिसनर्स मेम्ब्रेन। आप देखिए बेसिलर मेम्ब्रेन के ऊपर लोकेटेड है ऑर्गन ऑफ कोर्टाई। किसके ऊपर? जब भी पूछे ऑर्गन ऑफ कोर्टाई किसके ऊपर, तो आप कहोगे organ of Corti basilar membrane के ऊपर लोकेटेड है। सवाल था गुरुजी पहले ये तो बताओ ये ऑर्गन ऑफ कोर्टाई है क्या? बेटा ऑर्गन ऑफ कोर्टाई ही कोक्लिया की वो मेन साइट है जो कि हियरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। वो कौन सा ऑर्गन ऑफ कोर्टाई? इस ऑर्गन ऑफ कोर्टाई में सपोर्टिंग सेल्स होती है एंड हेयर सेल्स होती है, और उन हेयर सेल्स के पास होता है ऑडिटरी रिसेप्टर जिनको बोलते हैं हेयर्स और स्टीरियोसीलिया। और इनके स्टीरियोसीलिया किसमें धसे होते हैं? वो एम्बेडेड होते हैं टेक्टोरियल मेम्ब्रेन में। किसमें एम्बेडेड होते हैं? टेक्टोरियल मेम्ब्रेन में। अब सवाल था सर आप बताइए सुनाई कैसे देता है? हमने बोला जो ही साउंड प्रोड्यूस हुई हमारे इन ईयर पिना ने एनवायरनमेंट से साउंड वेव को कलेक्ट किया, कलेक्ट करके उनको किसमें डाला? ईयर कैनाल में। ईयर कैनाल से होते हुए साउंड वेव गई, ईयर ड्रम से टकराई, तो ईयर ड्रम में ऐसे ऐसे वाइब्रेशन होने लगा। ईयर ड्रम में वाइब्रेशन हुआ, ईयर ड्रम में वाइब्रेशन हुआ, ईयर ड्रम से क्या जुड़ा हुआ था? मेलियस। मेलियस में गया, मेलियस से इंकस में गया, इंकस से गया स्टेपिस में, स्टेपिस में वाइब्रेशन होने लगा। स्टेपिस किससे जुड़ी हुई थी? कोक्लिया की ओवल विंडो से जुड़ी हुई थी। तो स्टेपिस से वाइब्रेशन कहां पहुंचा? ओवल विंडो ऑफ कोक्लिया में पहुंचा। जो ही ओवल विंडो ऑफ कोक्लिया में वाइब्रेशन पहुंचा, ओवल विंडो में वाइब्रेशन होने लगा, तो इस पेरिलिम्फ में भी वाइब्रेशन होने लगा। किसके पेरिलिम्फ में? स्केला वेस्टिबुलाई के पेरिलिम्फ में वाइब्रेशन होने लगा। जो ही स्केला वेस्टिबुलाई के पेरिलिम्फ में वाइब्रेशन होने लगा, ये पेरिलिम्फ के वाइब्रेशन जो थे इनकी वजह से इस रिसनर्स मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होने लगा।
किसमें वाइब्रेशन होने लगा भैया? हमने बोला इस रिसनर्स मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन होने लगा। ये रिसनर्स मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन हुआ, इसलिए एंडोलिम्फ ऑफ स्केला मीडिया में भी क्या होने लगा? वाइब्रेशन। हमने बोला स्केला मीडिया के एंडोलिम्फ में भी क्या होने लगा? वाइब्रेशन। वाइब्रेशन की वेव ऐसे चलने लगी, ये वाइब्रेशन की वेव ऐसे चलने लगी, उसमें वाइब्रेशन होने लगा। उसके वाइब्रेशन की वजह से, इस एंडोलिम्फ में वाइब्रेशन की वजह से ये बेसिलर मेम्ब्रेन जो थी इसमें ऐसे वेव लाइक मूवमेंट होने लगी। क्या होने लगी? ऐसे वेव लाइक मूवमेंट। और इस बेसिलर मेम्ब्रेन में जो वेव लाइक मूवमेंट हुई उसको ही अपन बोलते हैं रिपल मूवमेंट। तो बड़ा फेमस सवाल है जो पूछ पूछ के पूछा हुआ है, वो पूछेगा बताओ रिपल मूवमेंट किसमें होती है? आप कहोगे बेसिलर मेम्ब्रेन में रिपल मूवमेंट होती है। और इस बेसिलर मेम्ब्रेन की रिपल मूवमेंट की वजह से ये जो हेयर सेल्स थी, इन हेयर सेल्स के हेयर की बेंडिंग होती है, हेयर की बेंडिंग होती है अगेंस्ट द टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। तो जब भी पूछे बताओ हेयर सेल्स के हेयर की बेंडिंग कौन सी मेम्ब्रेन के अगेंस्ट होती है, तो आप कहोगे टेक्टोरियल मेम्ब्रेन के अगेंस्ट होती है, जिसकी वजह से हेयर सेल का होता है डीपोलराइजेशन और हेयर सेल के बेसल पार्ट पे प्रेजेंट इस एफिरेंट नर्व फाइबर में एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है। और उस एक्शन पोटेंशियल को ऑडिटरी नर्व की हेल्प से, कौन सी नर्व की हेल्प से एक्शन पोटेंशियल डेवलप हुआ, ये मैंने कहा इंपल्स डेवलप हुआ। ये इंपल्स जो था ये कहां गया? हमने बोला ऑडिटरी नर्व के थ्रू कहां गया? ऑडिटरी सेंटर में। ये गया बेटा ऑडिटरी सेंटर में। ये ऑडिटरी सेंटर जो होता है ये, ये सेरेब्रल कॉर्टेक्स पार्ट में, सेरेब्रम के कॉर्टेक्स पार्ट में लोकेटेड होता है। जो ही ऑडिटरी सेंटर में जाएगा इंपल्स, ऑडिटरी सेंटर उसका एनालिसिस करेगा and memory and previous experience के बेसिस पे पहचानेगा कि ये आवाज किसकी है। चले भैया अपना आगे, तो यहां पे जाके हियरिंग की मैकेनिज्म वाला पोर्शन भी क्या हुआ? कंप्लीट। और इसी के साथ दोस्तों हमारा neural control and coordination वाला पोर्शन भी क्या हुआ? कंप्लीट। तो आप बिल्कुल दिल लगा के पढ़ते रहिएगा, एनसीईआरटी की एक एक लाइन को मैंने कवर करने की कोशिश करी है, ठीक है जी। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में पहुंचने का सफर तय करें PW के साथ। हम मिलेंगे अगले लेक्चर में और बेहतरीन टॉपिक के साथ और बेहतरीन अंदाज में। तब तक के लिए आप सभी खुश रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद। Thank you, thank you very much.